Hello students, I am BL Chaudhary, team botany CLC Sikar. Welcome at digital online platform of CLC Sikar, जहां CLC SIKAR आपको प्रोवाइड कर रहा है अपने टेस्ट सीरीज के पेपर के VIDEO SOLUTIONS। आप समझ सकते हैं कि इस समय हम अंतिम फाइनल उड़ान की ओर या अंतिम पड़ाव में अपन आ चुके हैं, क्योंकि NEET एग्जाम जो हमारा है 17 जुलाई को, क्लियर, तो उसकी फाइनल प्रिपरेशन की ओर आ चुके हैं और स्टार्ट हो चुकी है CLC की एक सबसे यूनिक कॉन्सेप्ट दंगल टेस्ट सीरीज, यानी लास्ट 10 पेपर आपके दंगल 1 से लेकर 10 तक, 5 तारीख को, 6 तारीख को, 7 तारीख को, 8 तारीख को, 9 तारीख को, 10 तारीख को, 11 को, 12 को, 13 को और 14 तारीख को। उसके बाद अपना नॉर्मल आप गो थ्रू हो सकते हो। तो CLC की जो यूनिक टेस्ट सीरीज है दंगल, इसके माध्यम से CLC आपको 10 unique paper, major paper, complete solution, complete syllabus के आपके पेपर्स उपलब्ध करवा रही है। तो आप समझ सकते हो कि पूरी एनसीईआरटी से इन पेपर्स के माध्यम से आपको गो थ्रू कराया जाएगा। इन अंतिम 10 दिनों में आप कैसे बायोलॉजी के अंदर 360 आउट ऑफ 360 या 355 मार्क्स कैसे ऑब्टेन करें, क्योंकि पिछले जब कोविड का एक बहुत भयानक रूप काल था, उस दौरान भी सीएलसीएंस ने जो हमारे इस प्लेटफॉर्म पे जुड़े उन्होंने कई बच्चों ने 360 और 355 ऑब्टेन किए हैं। बायोलॉजी के अंदर सरल जटिल ज्यादा कुछ नहीं होता है। बायोलॉजी के अंदर मेनली एनसीईआरटी से पेपर होगा, सराउंडिंग इंफॉर्मेशन से होगा, हाँ थोड़ा सा लेंथी हो सकता है या नॉर्मल हो सकता है, तो लेंथी भी होगा तो पेपर आपको कंप्लीट आएगा। अगर आप इन अंतिम दिनों में बहुत अच्छे से इस प्लेटफॉर्म को फॉलो करते हो, इस प्लेटफॉर्म को फॉलो करते हो, तो आप इजी वे के अंदर 360 या 355 मार्क्स इजी वे में ऑब्टेन कर सकते हो और करना ही होगा अगर आपको एक बहुत अच्छी रैंक चाहिए। तो मैं आपसे इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से नॉर्मल हमने टॉपिक का जो वेटेज होता है NEET एग्जाम में, तो वैसे अपने अकॉर्डिंग वेटेज क्वेश्चंस लिए हैं, तो क्वेश्चन इनको भी मैं आपको बताता हूँ और बीच-बीच में मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि एनसीईआरटी थ्योरी की रीडिंग नहीं, उस थ्योरी को समझकर कैसे आप पढ़ें। आप जैसे कोई भी एक कॉन्सेप्ट होता है, जैसे मान लो कि इकोलॉजी में इकोलॉजिकल पिरामिड आप पढ़ते हो, तो वहां से कितने टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं। जैसे पोलिनेशन एक क्वेश्चन होता है, पोलिनेशन एक टॉपिक होता है सॉरी, तो पोलिनेशन से कितने टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं और प्रीवियस ईयर में वही टाइप अलग-अलग एग्जाम के अंदर घूम फिर के आपके क्वेश्चंस आए हैं। और आप सारे बच्चे इतने अच्छे हैं, आप अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ हैं, आप CLC के साथ हैं, तो मैं मानता हूं कि इस समय आपका कॉन्फिडेंस चरम पे है और आप ठोक के आएंगे NEET को, और आप इस कहावत के साथ आगे बढ़ेंगे कि वक्त तेवर तो हम वक्त आने पर दिखाएंगे, तेवर तो हम वक्त आने पर दिखाएंगे, शहर तुम खरीद लो हुकूमत हम चलाएंगे। तो प्यारे सीएलसीएंस, हमारे इस प्लेटफॉर्म पे जितने भी स्टूडेंट्स डायरेक्ट डायरेक्ट जुड़े हुए हैं वो सीएलसीएंस होते हैं। तो CLC आपके सपनों को अंतिम उड़ान की ओर लेकर जा रही है। CLC एक आपको एक यूनिक कॉन्सेप्ट दे रही है। आप NEET 2022 में एक बड़ा स्कोर खड़ा करेंगे, एक बड़ी जीत के साथ। हर सब्जेक्ट, चाहे वो बायोलॉजी में BOTANY हो, जूलॉजी हो, चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, अपने पूरे मेजर पेपर्स के माध्यम से आपको इजी वे में गो थ्रू। और लास्ट के 10 दिनों में हमारे यहाँ CLC का जो कैंपस है उसमें ऑफलाइन जो बच्चे हैं उनके तो बहुत अच्छे से डाउट काउंटर पे टीचर्स लगे हुए हैं, तीन-तीन दिन का हमारा कैंप लग रहा है, तो वो सारी चीज़ खैर। तो देखिए स्टूडेंट, मैं क्वेश्चंस के साथ कुछ कॉन्सेप्ट भी लूंगा। तो आइए हम आते हैं दंगल फर्स्ट, और जो आपका टेस्ट 5 जुलाई को है, और आप समझ सकते हैं कि ये 5 जुलाई को आप समझ रहे हैं कि इस पेपर में जैसे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, तो क्वेश्चन 151 से आपका बायो स्टार्ट होगा। अब आप समझ सकते हैं इंस्ट्रक्शन आपको जाएगी सेक्शन ए में मैक्सिमम मार्क्स का ये है, इतने क्वेश्चन आपको ऑल जो 35 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एमसीक्यू है, all questions are compulsory to attempt. जो सेक्शन ए इसके सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना कंपलसरी है, ऐसा NEET में आपका पेपर आएगा। फिर आपका जो सेक्शन अगला होगा उसमें आप जानते हैं कि जो 10 क्वेश्चन, जैसे BOTANY में फिर जूलॉजी में भी 10 10 क्वेश्चन, जैसा आप अच्छे से जानते हैं, और आप पेपर दोगे तो और आपको अनुभव हो जाएगा। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 151, निम्न में से कौन व्हिटेकर के वर्गीकरण का आधार नहीं है। मीन अपन मेनली इंग्लिश में बात करें, which one is not the base of Whittaker classification. जैसा NEET के अंदर इस पैटर्न पे जो हिंदी इंग्लिश दोनों बोर्ड का पेपर होता है इस पैटर्न पे होगा, इसलिए अपन इस वे में लिया है। तो which one is not the base of Whittaker classification. आप समझ सकते हैं कि लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो क्लासिफिकेशन की किंगडम थ्योरीज है उसमें first of all two kingdom, तो two kingdom classification system propose by Carolus Linnaeus, फिर थ्री किंगडम हुआ, फिर फोर किंगडम हुआ, और सबसे advance, most advanced, most recent, सबसे ज्यादा विकसित और सबसे आधुनिक फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम। तो five kingdom classification system proposed by an American taxonomist R H Whittaker. पांच जगत वर्गीकरण तंत्र को एक अमेरिकन वर्गीकी वैज्ञानिक आर एच व्हिटेकर ने प्रतिपादित किया। ये इतना सा नॉर्मल क्वेश्चन भी आया है। अब इस व्हिटेकर का जो वर्गीकरण है, व्हिटेकर का जो क्लासिफिकेशन है, वो सबसे रिसेंट है, आधुनिक है, सबसे विकसित भी है, एडवांस और मोस्ट फाइलोजेनेटिक, और सबसे अधिक जातिवर्तीय भी है। जीवों का जो क्रमिक उद्विकास है, जो सिक्वेंशियल उनकी फाइलोजेनी है, उसको ये फॉलो करता है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म को फाइव बेसिस पे, इस फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के फाइव बेसिस से पांच आधार पे उनको पांच किंगडम में डिवाइड किया गया है। उसमें फर्स्ट आपका है टाइप ऑफ सेल। तो देखिएगा टाइप ऑफ सेल, अगर इस अर्थ के ऊपर अपन ब्रॉड कैटेगरी की बात करें तो सेल की दो ही ब्रॉड कैटेगरी है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। ब्रॉड कैटेगरी दो ही है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। फिर यूकैरियोटिक में प्लांट, एनिमल, फंजाई में लेयर का कुछ डिफरेंस हो सकता है, लेकिन उनका बेसिक ऑर्गेनाइजेशन सेम है। बट अर्थ पे मेजर या ब्रॉड कैटेगरी दो ही है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। तो फर्स्ट आपका जो बेसिस है फाइव किंगडम का वो टाइप ऑफ सेल या जो सेल स्ट्रक्चर है। तो all prokaryote, all prokaryote included in kingdom Monera. आप समझ सकते हैं कि सभी प्रोकैरियोट्स को या जो भी ऐसे केंद्र की संगठन शो करते हैं, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन जो शो करते हैं, उन सबको कहां इंक्लूड किया गया है, एक किंगडम है मोनेरा। तो इस बेसिस पे एक किंगडम सेपरेट हो गया और प्रोकैरियोट्स का एक यूनिक किंगडम बन गया। अब जो रिमेनिंग फोर किंगडम है, चार किंगडम है, वो चारों के चारों में कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, यूकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, फिर अपन आप जानते हैं कि जो सेकंड बेसिस है वो थैलस का ऑर्गेनाइजेशन है, थैलस का ऑर्गेनाइजेशन। तो ये फोर के फोर आपके यूकैरियोट हैं, बट जो सिंपलर यूकैरियोट्स हैं, यूनिसेलुलर यूकैरियोट, वो ऑल यूनिसेलुलर यूकैरियोट, चाहे न्यूट्रिशन का टाइप कुछ भी हो, आपको मोड ऑफ न्यूट्रिशन को दिमाग नहीं लगाना है। प्लांट लाइक स्ट्रक्चर हो सकती है, एनिमल लाइक, यानी जो होलोफाइटिक न्यूट्रिशन करते हैं, होलोजोइक करते हैं, वो सारे, या स्लाइम मोड, जो भी यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन शो करते हैं उनको सबको आप किसमें इंक्लूड हो गए, प्रोटिस्टा में, जिसकी डिफाइन बाउंड्री नहीं है, कंफ्यूजन स्टडी। और वो मिडिल किंगडम है क्योंकि उसके एक हैंड पे प्रोकैरियोट और अदर पे आपके थ्री मल्टीसेलुलर यूकैरियोट। क्लियर। तो फिर अपन लेते हैं यहाँ मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन पे जो, अ, multicellular autotrophic Plantae, multicellular heterotrophic, लेकिन जो इंजेशन करते हैं, यानी पहले अंतर्ग्रहण करते हैं, पहले खाते हैं, पहले इंजेस्ट करते हैं फिर डाइजेस्ट करते हैं, वो तो आपके कंज्यूमर होते हैं, एनिमल्स होते हैं। और जो पहले डाइजेस्ट करते हैं फिर एब्जॉर्ब करते हैं, जैसे फंगई होते हैं, वो पहले एंजाइम रिलीज करते हैं ताकि जो भी कॉम्प्लेक्स डेड ऑर्गेनिक होता है, काइटिन है, उसमें सेलुलोज है, उसको सिंपलर ऑर्गेनिक में और फिर इनऑर्गेनिक में कैटाबॉलिज्म के थ्रू चेंज करते हैं, डिकम्पोजर, तो फंजाई आपके होते हैं। तो प्लांटी, एनिमेलिया और फंजाई, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डिकम्पोजर, उनको अपन ऐसे लेते हैं। तो मिडिल किंगडम यहां पर क्या हो गया, प्रोटिस्टा हो गया। तो यहां फाइव किंगडम के फाइव बेसिस हैं, उनमें फर्स्ट बेसिस है टाइप ऑफ सेल, कोशिका का प्रकार, one is prokaryote, other are eukaryotes. Second आपका होता है थैलस ऑर्गेनाइजेशन, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। एक किंगडम आपका यूनिसेलुलर यूकैरियोट है, other three kingdom multicellular eukaryote है। थर्ड आपका जो सबसे मेन बेसिस है मोड ऑफ न्यूट्रिशन, पोषण का तरीका। और मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे ही फंजाई जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन से पहले प्लांटी में इंक्लूड थे, बट आप जानते हो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में fungi were removed on the basis of mode of nutrition in five kingdom classification. पांच जगत वर्गीकरण में पोषण के तरीके के आधार पर उनको रिमूव कर लिया गया, क्योंकि एनिमल भी हेटेरोट्रोफ हैं, फंजाई भी हेटेरोट्रोफ हैं, बट आप समझ सकते हो कि जो फंजाई हैं वो एब्जॉर्प्टिव हैं, यानी वो डिकम्पोजर हैं, इसलिए एक यूनिक किंगडम बना दिया। उसके पश्चात आप जानते हैं कि मोड ऑफ रिप्रोडक्शन और ये फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप है ही। तो यहाँ देखिएगा कि टाइप ऑफ सेल बिल्कुल करेक्ट है, थैलस ऑर्गेनाइजेशन बिल्कुल करेक्ट है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन सबसे मेन है, पोषण का तरीका, ये बिल्कुल करेक्ट है, बट कसाबिका का प्रकार, यानी आप समझ सकते हो कि टाइप ऑफ फ्लैजिला से यहाँ कोई लेना देना नहीं है, ये कोई बेसिस नहीं है। तो स्टूडेंट्स देखिएगा क्वेश्चन नंबर जो 151 है उसका आंसर क्या हुआ, 4। अब मैं कुछ बातें बता देता हूं कि आप एनसीईआरटी के जो टॉपिक्स आप पढ़ें तो जब आप फाइव किंगडम की आपको टेबल दे रखी है तो आप फाइव किंगडम पढ़े तो सबसे पहले फाइव किंगडम क्या है, किसने प्रपोज किया, उसके बेसिस क्या है, उसकी फाइलोजेनी क्या है, और जो अदर कैरेक्टर कुछ दे रखे हैं उसके साथ में आप इनिशियल स्टार्ट करेंगे टू किंगडम जो लीनियस ने दिया, उन्होंने पूरे लिविंग वर्ल्ड को दो ही किंगडम में डिवाइड किया, प्लांटी और एनिमेलिया, और उसका जो बेसिस था प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेल वाला, ये मेन था। बट आप जानते हो कि टू किंगडम की डीमेरिट सबसे इंपॉर्टेंट है कि टू किंगडम में प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में डिफरेंस नहीं हुआ, यानी प्रोकैरियोट और यूकैरियोट डिफरेंशिएट ही नहीं हुई, प्रोकैरियोट और यूकैरियोट विभेदित ही नहीं हुए, दोनों का अंतर का पता ही नहीं चला, और बहुकोशिकीय और एकोशिकीय यानी यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर को एक साथ रखा गया, और फंजाई जो कि हेटेरोट्रॉप थे उनको ऑटोट्रॉप प्लांट्स के साथ रखा गया। तो ये बहुत सारी डीमेरिट थी। तो टू किंगडम की डीमेरिट या फिर आपका सीधा फाइव किंगडम के बेसिस और फाइव किंगडम की जो टेबल दे रखी है उससे आपको गो थ्रू होना है। ऐसे आपको एनसीईआरटी का जब कोई क्वेश्चन आ जाए, मान लो कि आप बायो डीटीएस कर रहे हो कि हमने ट्वेंट, मतलब, अ, 25 पेपर करवाए थे, तो 2500 क्वेश्चन, अ, BOTANY के, 2500 से जूलॉजी के, मतलब बहुत सारे क्वेश्चन आपको फिर DCM के माध्यम उपलब्ध कराए। तो आप कोई भी उन क्वेश्चन से गो थ्रू होते हो, क्वेश्चन करते हो, और मान लो कि फाइव किंगडम का क्वेश्चन आ गया, तो आप ये एनसीईआरटी से टू किंगडम की डीमेरिट, फिर फाइव किंगडम के जो भी बेसिस हैं और फाइव किंगडम की फाइलोजेनी है, वो पूरा क्लियर कर लें आप, तो फिर आपका किसी भी टाइप का क्वेश्चन बने आप जीत जाएंगे। तो स्टूडेंट्स में थोड़ा सा आप समझ सकते हो कि समय का भी है और लास्ट आपका टाइम है, तो मैं इसको फाइनली फटाफट थोड़ा सा स्पीड तो लेनी पड़ेगी, बल्कि मैं इतना गो थ्रू कर दूंगा कि आप टॉपिक को रिवाइज कैसे करें, एनसीईआरटी की थ्योरी से आप कैसे गो थ्रू। लास्ट टाइम हमने बहुत अच्छा एक कैंप लगाया था बायो और, अ, जो बायोलॉजी का, और मैं कहता हूं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स के three out, three sixty out of three sixty थे। तो देखिए स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अपन लेते हैं, अ, क्वेश्चन नंबर, अ, 152। किस कवक का उपयोग जैव रासायनिक अथवा आनुवांशिक प्रयोगों में बहुत किया जाता है? Which fungus is used most extensively in biochemical and genetic work? अब ये क्वेश्चन NEET में एक दो बार रिपीट हो चुका है। आप समझ सकते हैं कि जैसे ड्रोसोफिला प्लांट किंगडम, या अपन कहें कि एनिमल्स में जेनेटिक और बायोकेमिकल जितने भी एक्सपेरिमेंट किए गए हैं वो ज्यादातर ड्रोसोफिला पे किए गए हैं। तो अपन प्लांट में कंसिडर कर सकते हैं कि पहले फंजाई प्लांट में इंक्लूड थे, बाकी फंजाई में एक न्यूरोस्पोरा होता है, तो एक पिंक मोल्ड है Neurospora. First of all Neurospora क्या है? Pink mould.
ये गुलाबी रंग का ये कवक है, पिंक मोल्ड है। अब आपको दिमाग लगाना है कि ये न्यूरोस्पोरा किस क्लास से रिलेटेड है, कवकों के किस वर्ग से ये संबंधित है, तो आप समझ सकते हो कि क्लास एस्कोमाइसिटीज का मेंबर है, क्लास एस्कोमाइसिटीज। और जहां एस्कोमाइसिटीज में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो स्पोर बनते हैं एक्सोजीनस कोनिडिया, और सेक्सुअल के अंदर आप जानते हो सोमेटोगेमी होती है, तो एस्कस में एंडोजिनस एस्कोस्पोर फॉर्म होते हैं। अब जो फ्रूटिंग बॉडी के बेसिस पे जब उनको डिवाइड किया जाए तो कंप्लीटली क्लोज फ्रूटिंग बॉडी होती है, तो वो तो पेनिसिलियम में, एस्परजिलस में, और आप जानते हैं कि पेरिथीसियम जहां ओस्टियोल होता है, तो जहां पेरिथीसियम आपकी फ्रूटिंग बॉडी होती है तो वो आपका होता है, यहाँ ऐसे एस्कस और एस्कोस्पोर होते हैं। तो ये आप समझ सकते हैं कि आपका न्यूरोस्पोरा मेरिन में होता है। बाकी मोरकेला जो एडिबल होता है यहाँ पर। तो इस न्यूरोस्पोरा पर सबसे ज्यादा बायोकेमिकल और जेनेटिक जो एक्सपेरिमेंट किए गए हैं, और आप जानते हो कि बीडल और टेटम ने one gene one enzyme concept, आप जानते हो कि एक जीन स्पेशली स्ट्रक्चर जो रेस्पॉन्स होते हैं एक एंजाइम की इंफॉर्मेशन के लिए, तो वन जीन वन एंजाइम जो कंसेप्ट था बीडल और टेटम ने, वो किस पे वर्क करते हुए दिया था, न्यूरोस्पोरा। तो यहां पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, न्यूरोस्पोरा। तो 152 में आपका आंसर हो गया 3। क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 153। उपरोक्त चित्र में कुछ सवालों को ए, बी एंड सी को आपको अंकित किया गया है, किस विकल्प इन सवालों क्रम से सही पहचाना गया है? भाई in the diagram given above some of the algae have been labelled as A, B and C, these algae are respectively correctly identify, यानी इनको आपको बहुत अच्छे से आइडेंटिफाई करना है। तो देखिएगा कि एल्गी जो थैलोफाइटा है और अकॉर्डिंग फाइव किंगडम जो भी मल्टीसेलुलर एल्गी हैं तो सिंपल थैलोइड बॉडी। अब आप देखते हैं कि जनरली जो ग्रीन एल्गी है वहां पर कुछ यूनिसेलुलर फॉर्म भी है, कॉलोनियल फॉर्म भी है, बट ब्राउन एल्गी में ओनली फिलामेंटस ब्रांच्ड, और रेड एल्गी में मोस्ट ऑफ फिलामेंटस, एक सिंगल आपका वहां पर है पोरफाइरिडियम जो यूनिसेलुलर है। यस, अब बेटा यहां देखिएगा कि आपको ये क्वेश्चन कई बार NEET एग्जाम में आ गया है, तो आपको इस वोल्वोक्स से रिलेटेड सारी बात आपको कंफर्म करनी है कि वोल्वोक्स एक कॉलोनियल ग्रीन एल्गा है और ये मोटाइल कॉलोनी है। क्या है बताओ, मोटाइल कॉलोनी। और इसकी कॉलोनी में number of cell, number of cell, कोशिकाओं की संख्या और सेफ ये फिक्स होती है। तो ये फिक्स होती है तो इस कॉलोनी को अपन कहते हैं सीनोबियम। क्लियर। और मोटाइल कॉलोनी है, बाइफ्लैजिलेटेड सारी सेल्स होती हैं और सारी सारी सेल्स सेम साइज की होती है। और वोल्वोक्स में आपको मैं बता दूं कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो उगेमस टाइप का होता है। तो ये दोनों ही क्वेश्चन NEET एग्जाम में आ गए हैं। ये आप समझ सकते हैं कि रेड एल्गी में पॉलीसाइफोनिया है और ये आप समझ सकते हैं कि जो ब्राउन एल्गी है लेमिनेरिया है। तो एनसीईआरटी में अब एल्गी के जितने डायग्राम है तो वो ग्रीन एल्गी में कुछ कॉलोनियल फॉर्म और फिलामेंटस यूलोथ्रिक्स का बता रखा है, अनब्रांच होता है लेकिन एक कारा एक्सेप्शन जो फिलामेंटस ब्रांच है। फिर ब्राउन एल्गी के अंदर तीन डायग्राम दे रखे हैं आपको, लेमिनेरिया कैल्प और डिक्टियोटा का आपको डायग्राम दे रखा जो हाईली ब्रांच होता है। और फिर आप समझ सकते हो कि रेड एल्गी का एक डायग्राम दे रखा आपको। तो सारे डायग्राम्स को बहुत अच्छे से कर लिया। अब यहाँ पर देखिएगा कि फ्यूकस ये हो नहीं सकता, वोल्वोक्स होता है लेकिन वो पोरफायरा नहीं हो सकता। फिर वोल्वोक्स है, पोलिसाइफोनिया और लेमिनेरिया है, तो वोल्वोक्स, पोलिसाइफोनिया, लेमिनेरिया, यानी आप समझ सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर जो आपका 153 उसमें आंसर आपका क्या है, थर्ड है। Is it clear? बोलो। तो स्टूडेंट्स बहुत कूल माइंड से, एकदम कूल माइंड से प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस आए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी करने और थ्योरी से, से एकदम समझते हुए सारे, भाई एल्गी के साइज फॉर्म आ गया तो ग्रीन एल्गी का साइज फॉर्म, ग्रीन एल्गी में कॉलोनियल यूनिसेलुलर फॉर्म, अब यूनिसेलुलर में क्लेमाडोनास मोटाइल, पोरफायरा, सॉरी वो जो अपन बात करते हैं कि क्लोरेला, क्लेमाडोनास मोटाइल और क्लोरेला नॉन मोटाइल, फिर कॉलोनियल फॉर्म, फिर फिलामेंटस अनब्रांच। बट जो थैलस की रेंज शो करता है वो सबसे ज्यादा ब्राउन एल्गी 0.5 mm एक्टोकार्पस से हाईली ब्रांच डिक्टियोटा तक, तो आप समझ सकते हैं कि ब्राउन एल्गी, फिर आप क्या रेड एल्गी, ऐसे ही फिर इन एल्गी के रिप्रोडक्शन मेथड, लैंगिक पहले asexual, sorry asexual, vegetative asexual, और वहां जूस स्पोर है तो वो ग्रीन एल्गी में तो 2 से 8 फ्लैजिला आइसोकॉन्ट, लेकिन ब्राउन एल्गी में ओनली 2 अनइक्वल, और रेड में कोई मोटाइल स्ट्रक्चर नहीं होती। फिर आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, फिर अपन बात करें कि अपन जो इनका क्लासिफिकेशन करते हैं टाइप ऑफ पिगमेंट, इनका सेल वॉल का कॉम्पोजिशन और स्टोर फूड, वहां से सीबीएसई 2009, AIPMT 2014, NEET 2018, वहां आपके इजी वे के अंदर क्वेश्चन कभी पूछा गया है laminarin mannitol is the store food of brown algae, floridean starch is the store food of red algae, simple starch green algae. कभी आप जानते हो सेल वॉल के अभी पिछले NEET एग्जाम पूछा गया है कि सेलुलोज और poly non sulphur ester algin alginate जो हाइड्रोकोलाइड है वो ब्राउन में, इंग्लिश एनसेट्स को क्लियर करना उस स्टेटमेंट को। और आप समझ सकते हो कि रेड एल्गी में सेलुलोज और polysulphur ester, sulphonic acid, carrageen, agar agar, Gelidium gracilaria से अगार अगार कितनी बार रिपीट हुआ। तो इतने कूल माइंड से आप लाइनें निकालते जाएंगे तो CLCN you achieve your goal और you obtain 360 out of 360। एक ही मिशन, एक ही आवाज, क्लियर। तो ध्यान दीजिएगा कि ये सारी बात हुई। नेक्स्ट आप क्वेश्चन देखिए, नॉर्मल क्वेश्चन लिया अपन ने 154 जो प्लांट फिजियोलॉजी से रिलेटेड है, उसका जो रेस्पिरेशन टॉपिक है। तो नॉर्मली आप कहते हो कि रेस्पिरेशन ईच और एवरी लिविंग सेल, इस अर्थ पे जो भी लिविंग सेल है वो रेस्पिरेशन शो करेगी, चाहे वो ओनली ग्लाइकोलाइसिस ही करे। और ग्लाइकोलाइसिस आपकी फर्स्ट स्टेप है, कॉमन है ना, इसमें O2 use होती है ना CO2 release होती है, चाहे प्रोकैरियोट हो चाहे यूकैरियोट हो, इवन इस अर्थ की अगर लिविंग सेल है उसका फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस है तो रेस्पिरेशन है और वो ग्लाइकोलाइसिस 100% उसके अंदर है, क्लियर। और जनरली ये साइटोसोल में, साइटोप्लाज्म में होता है। तो ध्यान दीजिएगा कि भाई देखो ये ग्लूकोज के टूटने की प्रथम अवस्था यानी a first state in breakdown of glucose, तो ग्लूकोज के ब्रेकडाउन का फर्स्ट स्टेप आपका ग्लाइकोलाइसिस होता है।
ठीक है, टेन एंजाइमेटिक रिएक्शंस का एक चेन रिएक्शंस होती हैं। ध्यान दीजिए, common in all organism, even चाहे प्रोकैरियोट हो, बैक्टीरिया हो, यूनिसेलुलर यूकैरियोट, क्लेमाइडोमोनास, अमीबा, या फिर चाहे मल्टीसेलुलर प्लांट, एनिमल, कुछ भी हो, ईच और एवरी सेल के अंदर अगर लिविंग सेल है, उसका एग्जिस्टेंस है इंडिपेंडेंट, तो common in all organism. Only process in respiration during anaerobic, अगर एनारोबिक है तो यही प्रोसेस है, तो आपका एबीसी करेक्ट है। Occur in cytoplasm of eukaryotic नहीं, ये गलत बात हो गया। प्रोकैरियोट सेल में भी तो साइटोप्लाज्म में आपका होता है ना ग्लाइकोलाइसिस, क्लियर। तो ये आप जानते हो कि केवल यूकैरियोट दे दिया तो ये गलत हो गया। पायरुविक अम्ल को बनाने के लिए ग्लूकोज का पूर्ण, यानी ग्लूकोज कंप्लीटली ऑक्सीडाइज नहीं होता है, पार्शियली ऑक्सीडाइज होता है, ये आपको लाइन लिख रखी है एनसीईआरटी में, क्लियर। तो ये स्टेटमेंट अपने दिए तो डी और ई क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। ए बी सी क्या हो गया आपका, राइट हो गया, तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। अब आप पूरे ग्लाइकोलाइसिस से गो थ्रू हो जाओ। It is the first step of respiration, common in all organism, even prokaryote and simpler eukaryote और multicellular eukaryote. Cellular respiration का फर्स्ट स्टेप अगर कार्बोहाइड्रेट अगर रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट हो, ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज ब्रेकडाउन होगा टेन एंजाइमेटिक रिएक्शन में, सिक्स स्टेप पे ऑक्सीडेशन होगा जहां पीजीएल से वन थ्री बाई पीजीए बनेगा तो वहां रेडॉक्स इक्विवेलेंट आपके आगे आ जाएंगे, क्लियर। और आप समझ सकते हो कि फिर वहां से पीजीएल से रिएक्शन टू टाइम, क्योंकि वन पीजीएल से वन पायरुविक, तो एक डीएचएपी वापस पीजीएल में आएगा तो टू पीजीएल से टू पायरुविक बनते हैं, तो वहां दो जगह सेवन और टेन स्टेप के अंदर एसएलपी, तो टू टू एसएलपी यानी substrate level phosphorylation direct ATP formation. तो आप उसको क्लियर करेंगे या नहीं करेंगे? मैं कहता हूं बेटा कि इन मेजर के माध्यम से आप इन वीडियोज को एक बार बहुत तरीके से पूरा देख लीजिएगा। आपको एनसीईआरटी को किस वे में पढ़ना, आपका क्वेश्चंस कैसे आपको थ्योरी तैयार करनी है, आपका सिली मिस्टेक सब कुछ दूर हो जाएगा, क्लियर। तो आप समझ सकते हैं, बहुत अच्छे मेरे राजा बेटा रानी बेटी हैं, कूल कूल है। और आपको अनुलोम विलोम करके ओम पर ध्यान करके दंगल टेस्ट में दस मिनट पहले बैठ के दस दिन प्रैक्टिस करोगे तो आप सत्रह जुलाई को जीत के आओगे, फोड़ के आओगे, क्लियर। देखते हैं नेक्स्ट, आप समझ सकते हो क्वेश्चन नंबर 155। एक कोमा का रोगी जिसके हृदय तथा फुफ्फुस को चालू रखने के लिए मशीनें लगाई गई वेंटिलेटर पे, इसका मस्तिष्क मर्द सम होता है, ओनली ब्रेन डेड हुआ है, ठीक है। तो एक coma patient virtually supported by machine which replace heart and lung, the patient is otherwise brain dead, what is incorrect about this patient? तो देखिएगा बेटा, जनरली अपने पढ़ते समय कुछ लोग मिसकंसेप्ट आपको दे देते हैं या फिर जनरली कभी-कभी कुछ पुराने बुक्स में भी लिखा होता है। मैं कहता हूँ कि हंड्रेड परसेंट अगर आप दिमाग से और एनसीईआरटी से चले तो देखिएगा कि लिविंग ऑर्गेनिज्म कुछ यूनिक और स्पेसिफिक कैरेक्टर शो करते हैं, कुछ अद्वितीय लक्षण जिससे आप नॉन लिविंग से उनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, मेटाबॉलिज्म, कॉन्शियसनेस और सेल ऑर्गेनाइजेशन।
आप समझ सकते हो कि कंप्लीट स्ट्रक्चर की सेल होगी और कंप्लीट स्ट्रक्चर की सेल में जो मेन एनवलप होता है उसमें कम से कम और लेयर से हो या नहीं हो, सेल वॉल हो या नहीं, लेकिन प्लाज्मा मेम्ब्रेन का होना एसेंशियल है, फिर साइटोप्लाज्म का होना एसेंशियल है, और फिर आप जानते हो इनसाइड प्रोटीन मशीनरी, और प्रोटीन मशीनरी में आप देखते हो जैसे बैक्टीरियम सेल है उसमें सेल वॉल भी है, कोई जरूरी नहीं सेल वॉल हो बट मेम्ब्रेन है। फिर आप जानते हो कि साइटोप्लाज्म है, फिर यहाँ डीएस सर्कुलर डीएनए, आरएनए और राइबोसोम, तो ये ईच और एवरी सेल में होंगे। अब जब अगर मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म और प्रोटीन मशीनरी है तो आप समझ सकते हैं कि वो सेल अपना इंडिपेंडेंट एक्शन शो कर सकती है, और सेल है तो ये मेटाबॉलिज्म है कि जहां से लाइफ का ओरिजिन हुआ, सेल का ऑर्गेनाइजेशन, वहीं से आपका रेस्पिरेशन, मेटाबॉलिज्म आ गया, और कॉन्शियसनेस सेल का प्रॉपर्टी है। तो इन तीनों को अपन डिफाइन कंसिडर करते हैं। बट कुछ स्टूडेंट क्या सोच लेते हैं कि सर देखो चलो metabolism is the defining property without any exception, zero से आ जाओ, ग्रोथ कैरेक्टरिस्टिक करेक्टर है बट ग्रोथ में increment in cell number only living करेगा, बट बायोमास में इंक्रीमेंट इनसाइड से इंट्रिंसिक तो लिविंग करेगा, बट आउटसाइड एक्युमुलेशन जमाव एक्सट्रिंसिक जो नॉन लिविंग भी कर सकता है, टेम्परेरी और रिवर्सिबल वो नॉन लिविंग भी कर सकता है। बट आप जानते हो कि अगर इंक्रीमेंट इन बायोमास को गया, इंक्रीमेंट इन वेट को आप ग्रोथ कंसिडर करो तो नॉन लिविंग भी शो कर सकते हैं। तो growth is characteristic but is not defining. Reproduction only living करेगा, नॉन लिविंग नहीं करेगा, बट रिप्रोडक्शन के कुछ एक्सेप्शन है कि लिविंग कुछ ऐसे हैं जो, अ, इनफर्टाइल या आप समझ सकते हो कि स्टेराइल है। लेकिन metabolism is the defining property without any exception, consciousness is also defining property, और cell organisation is also defining. But कुछ लोग ऐसे सोचते हैं कि आदमी अगर कोमा में चला जाता है तो आप समझ सकते हैं कि जैसे ही वो कोमा में चला जाता है तो उसमें कॉन्शियसनेस खत्म हो जाती है, कॉन्शियसनेस उसमें कम हो जाती है, बट हंड्रेड परसेंट नहीं जाएगी कि कॉन्शियसनेस नेचर सेल की मेम्ब्रेन की होती है, जो कोई भी चीज को रिसेप्टर एक्सेप्ट करना, न्यूट्रिएंट को इनसाइड लेना, और जैसे डीएनए, एमआरएनए से फिर एंजाइम फॉर्म होना। यस, तो बेटा मैं आपको कहता हूं कि कॉन्शियसनेस का भी वैसे कोई एक्सेप्शन नहीं, कॉन्शियसनेस इज ऑल्सो, चेतना भी, consciousness also defining without any exception. तो तीन आपके डिफाइनिंग है, सेल ऑर्गेनाइजेशन, मेटाबॉलिज्म और कॉन्शियसनेस। अब कहेंगे सर फिर कोमा, तो बेटा देखो आप जानते हो इस अर्थ की ईच और एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म, इवन एक बैक्टीरियम सेल प्रोकैरियोट से लेकर यूकैरियोट और ह्यूमन तक सब में कॉन्शियसनेस है। All living organism have consciousness. Surrounding जो भी आपके स्टिमुलाई हैं उनके प्रति response, they give response to external stimuli, even चाहे अमीबा भी हो, तो सभी एक्सटर्नल स्टिमुलाई जो भी होते हैं उनके प्रति रेस्पॉन्स शो करते हैं, रेस्पॉन्सिवनेस करते हैं। तो consciousness is character of all living organism. But आप जानते हो जो ह्यूमन होता है, ह्यूमन में एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी होती है कि ह्यूमन में ब्रेन है और सेल्फ अवेयर होता हो, किसी भी डिसीजन को ले सकता है, सेल्फ अवेयरनेस होती है, वो होता है सेल्फ कॉन्शियसनेस। तो ह्यूमन में सेल्फ कॉन्शियसनेस ओनली ह्यूमन का कैरेक्टर है, अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म में सेल्फ कॉन्शियसनेस नहीं होती। ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि self consciousness is character only human, या क्या सेल्फ कॉन्शियसनेस अदर लिविंग में है? नहीं है। ठीक है, देखिएगा कि जैसे कोई भी अपन डिसीजन लेते हैं, मान लो कहीं पे आग लग गई, तो आग लग गई या फिर किसी जंगल में अपन कहते हैं कि वहां सांपों का कहर ज्यादा है, तो ह्यूमन क्या करता है कि आग लग गई, एक बार आग लग गई तो टेम्परेचर जब बढ़ेगा तो हर ऑर्गेनिज्म उससे इफेक्ट होगा, चाहे वो यूनिसेलुलर हो, चाहे वो इनवर्टिब्रेट एनिमल हो या गाय भैंस हो या अपन अपन हो, ठीक है, तो अपन उससे दूर भागेंगे। लेकिन ह्यूमन के दिमाग में आएगा इसको वापस बुझाना भी चाहिए, और ह्यूमन के दिमाग में आएगा कि फ्यूचर में नहीं लगे, उसके कई सारे उपाय भी करेगा। तो अपने अंदर अवेयरनेस है कि भाई यहाँ अगर स्नैक ज़्यादा है तो इनसे बचने के उपाय क्या हैं, तो अपने अवेयरनेस है। अब जब आदमी का ब्रेन हेमरेज होता है या एक्सीडेंट में ब्रेन हेमरेज हो गया, फिर हाई बीपी से हो गया, तो आपके ब्रेन का एक पार्ट कवर हो जाता है ब्लड से, तो उसमें ब्रेन डेड होता है। जब ब्रेन डेड होता है ना तो ओनली सेल्फ कॉन्शियसनेस खत्म होती है, कॉन्शियसनेस फिर भी हल्की सी उसमें रहेगी तब तक जब तक उसमें मेटाबॉलिज्म है। तो देखिएगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बेटा आपको बहुत अच्छे से करना है कि यह रोगी अभी भी जीवित अस्तित्व में, this patient still living entity, हाँ अभी भी लिविंग है जब तक मेटाबॉलिज्म है, जब तक आ, सेल में मेटाबॉलिज्म चल रहा है, कॉन्शियसनेस तो लिविंग है। This patient has lost his consciousness, ये कंप्लीटली कॉन्शियसनेस लॉस्ट नहीं करेगा वो। This patient still, this patient still exhibit metabolism, ये करेक्ट है। This patient is living but has lost its self consciousness, ये करेक्ट है, यानी वो लिविंग है लेकिन वो अपना सेल्फ कॉन्शियसनेस को क्या कर चुका है, लॉस्ट कर चुका है। वो जीवित है लेकिन अपनी स्वचेतना खो चुका है, न कि कंप्लीटली चेतना खो चुका है। तो यहां आपसे पूछा है कि सही नहीं है, इनकरेक्ट, तो देखो ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, बट ये सेकंड आपका क्या है, इनकरेक्ट है। तो कंफ्यूज होने की कोई जरूरत ही नहीं है, शांति से अपन को इस टॉपिक से गो थ्रू होना है। क्लियर है? नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 156, क्लियर। तो देखिए बेटा कि 156 जो क्वेश्चन है कि prokaryotic flagella is made up of, असीम केंद्र की कसाबिका बनी होती है। जनरली आप देखते हो कि प्रोकैरियोट सेल में जो फ्लैजिला होता है तो ये जीनोमिक जो डीएनए होता है, जीनोमिक डीएनए, डीएस सर्कुलर डीएनए, तो ये एमआरएनए फॉर्म करके प्रोटीन यहाँ, तो फ्लैजिलिन प्रोटीन ये मोनोमर यहाँ, फिर यहाँ से साइटोप्लाज्म से protein filament extension from their cell wall, तो फिलामेंट का एक्सटेंशन उनके सेल वॉल से बाहर आता है। इसमें तीन पार्ट होते हैं, फिलामेंट होता है, लॉन्ग एक्सटेंड पार्ट, फिर आपका हुक होता है और फिर आपका बेसल बॉडी होता है। तो जो आउटसाइड होता है फिलामेंट होता है, लॉन्गेस्ट पार्ट पोर्शन होता है, वो फ्लैजिलिन प्रोटीन का होता है। जबकि आप जानते हो कि यूकैरियोटिक जो फ्लैजिला होता है वो ट्यूबुलिन प्रोटीन का ऑर्गेनाइजेशन, ट्यूबुलिन 9+2 ऑर्गेनाइजेशन होता है, जो माइक्रोट्यूबुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है 9+2, 11 सूक्ष्म नलिकीय संगठन। जबकि आप जानते हो कि जो फ्लैजिलिन है इसमें मोनोमर है ना स्पाइरली अरेंज होते हैं 4+4, तो ना तो 9+2 ऑर्गेनाइजेशन होता है, 4+4 मोनोमर होते हैं और फ्लैजिलिन प्रोटीन होता है। जनरली ट्यूबुलिन जो माइक्रोट्यूब्यूल्स होती हैं उनमें कभी भी कॉन्ट्रैक्टिलिटी नहीं होती है, उनमें तो जो स्पिंडल की भी लेंथ बढ़ती है कम होती है तो वो माइक्रोट्यूब्यूल की शॉर्टनिंग यानी माइक्रोट्यूब्यूल के डीपोलीमराइजेशन उससे होता है। जबकि आप जानते हैं कि फ्लैजिलिन जो प्रोटीन होता है उसमें फोर प्लस फोर मोनोमर होते हैं स्पाइरल अरेंज, और वो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होता है। तो आप समझ सकते हैं कि फ्लैजिलिन, बट आप जानते हैं कि असंकुचनशील ऐसा नहीं होगा, फ्लैजिलिन बट संकुचनशील यानी फ्लैजिलिन और कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन ये करेक्ट है। ट्यूबुलिन पॉसिबल ही नहीं, और पाइलिन प्रोटीन पिलाई होती है तो पिलाई मूवमेंट में कोई रोल नहीं करती। क्लियर, तो इसका आपका आंसर ये हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 157 आपके सामने। क्वेश्चंस को अपने कुछ डायग्रामेटिक इसलिए लिया कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर, देखिएगा question 157, which one of the following option correctly match organelle in the figure with it function. कि आपको एक ऑर्गेनेली फिगर में दिखाया गया है और इस ऑर्गेनेली को आपको आइडेंटिफाई करना है, फिर इसके फंक्शन के अकॉर्डिंग इसको रिलेट करना है। तो आप जानते हैं ऑर्गेनेलीज क्या है, गोल्जी बॉडी है, गोल्जी अपरेटस है। और आप समझ सकते हैं कि भाई आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से ओ एन एम से आर ई आर और आर ई आर, फिर आप देखते हैं कि भाई S E R smooth endoplasmic reticulum. तो R E R S E R जो भी अपने वेसिकल्स फॉर्म करती हैं वो इमेच्योर होती हैं, फिर गोल्जी के सिस फेस जो एंट्री फेस होता है तो वहां एंट्री करेगी सिस फेस पे, और जिसका ट्रांस फेस है वहां से एग्जिट फेस से मैच्योरिंग जो वेसिकल्स है वो रिलीज होंगी। तो आप जानते हैं कि गोल्जी बॉडी एक सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म है, पैकेजिंग प्रोसेसिंग सेंटर है, सिक्रेशन में सबसे मेन रोल है, और the site of glycoprotein और ग्लाइकोलिपिड, क्योंकि जनरली जो मॉडिफाइड प्रोटीन आरईआर और एसईआर लिपिड, लेकिन कार्बोहाइड्रेट जो फॉर्म होगा गोल्जी बॉडी में वहां मॉडिफाइड होगा, तो मॉडिफाइड होकर जो ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड जो मेम्ब्रेन में कार्बोहाइड्रेट होता है 90% ग्लाइकोप्रोटीन होता है, तो वो सिंथेसिस कौन होता है, गोल्जी बॉडी करता है। तो देखिएगा कि ये क्या ये डायग्राम स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, तो यहीं पे रॉन्ग हो गया कि चिकनी अंतःप्रद्रव्य जालिका है ही नहीं, तो लिपिड सिंथेसिस की बात भाई ये इसके साथ ही फंक्शन सही है, लेकिन ये डायग्राम के अकॉर्डिंग गलत है। फिर देखो गोल्जी उपकरण, Golgi apparatus formation of glycoprotein and glycolipid, तो ये 100% करेक्ट है। सीबीएसई 2009 और 2014 ये NEET का आपका क्वेश्चन है। फिर देखिएगा कि क्या ये रफ है, तो वैसे ही रॉन्ग हो गया, रफ तो है ही नहीं ना। फिर आप कहते हो कि गोल्जी उपकरण है लेकिन प्रोटीन संश्लेषण, भाई प्रोटीन सिंथेसिस ओनली ईआर का फंक्शन है और लिपिड का किसका है, एसईआर का है। गोल्जी बॉडी का काम लिपिड प्रोटीन का भी नहीं है, कुछ कार्बोहाइड्रेट वो भी ग्लाइकोजन को छोड़ के। यस, तो आप समझ रहे हैं कि इसके अकॉर्डिंग जो 157 क्वेश्चन है उसका आंसर क्या हो गया, सेकंड। क्लियर, तो अपन नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 158। तो ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, यदि मेटाफेज फर्स्ट में बाइवेलेंट की संख्या 8 है तो मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड के उत्पादों में गुणसूत्रों की संख्या क्रमशः होगी। And if the number of bivalent are 8 in metaphase first, then the number of chromosome in product of meiosis first and meiosis second respectively. तो ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, आप भी अच्छे से जानते हैं कि मियोसिस के दौरान जो मियोसिस का प्रोफेज फर्स्ट है वो लॉन्ग है और थोड़ा कॉम्प्लेक्स है कि क्रोमोसोम के बिहेवियर के बेसिस को फाइव सबफेज में लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन, डाइकाइनेसिस। अब मियोसिस की जो दो सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, एक है कि वेरिएशंस कैसे आई, तो वेरिएशन का कारण है क्रॉसिंग ओवर। जो मियोसिस फर्स्ट में, प्रोफेज फर्स्ट में पैकाइटीन सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज है, और उसके बाद आप समझ सकते हैं कि प्रोफेज की जाइगोटीन में जैसे वहां पर पेयरिंग हो गई, तो पेयरिंग में आप जानते हो कि ईच पेयर में टू क्रोमोसोम, सिनेप्सिस, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स से पेयरिंग हुई, तो ये आपके होते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम। तो एक पेयर में टू क्रोमोसोम, टू सेंट्रोमियर और फोर क्रोमेटिड, फोर क्रोमेटिड। तो ये बाइवेलेंट टेट्राड है। तो each bivalent tetrad have two chromosome, two centromere but four chromatid, four DNA molecule. अब आप समझ सकते हैं कि वहां पेयरिंग हो गई प्रोफेज की जाइगोटीन में, ये पेयरिंग आपकी पैकाइटीन में नॉन सिस्टर में क्रॉसिंग ओवर हो गया, डिप्लोटीन में कियाज्मा फॉर्म हो गया, फिर टर्मिनलाइजेशन हो गया, बट वो फिर मेटाफेज फर्स्ट में वो bivalent tetrad two metaphasic plate बन गई, वो लाइनअप हो गए। और एनाफेज में ईच पेयर में से एक क्रोमोसोम ऊपर एक नीचे, तो आप जानते हो हर पेयर में से जितने भी क्रोमोसोम, मान लो कि एट क्रोमोसोम है तो फोर पेयर, अब सिक्सटीन क्रोमोसोम है तो आपके एट पेयर, तो ऐसे पेयर बन जाएंगे। तो हर पेयर में से जो ईच पोल है वो सिंगल को रिसीव करेगा। तो मान लो कि टू पेयर है तो टू ऊपर टू नीचे, तो टू एन से एन हो गया, मतलब एनाफेज फर्स्ट में टू एन से एन हो जाता है। इवन आप समझ सकते हैं कि यहां पर आपने दिया सिक्स एट बाइवेलेंट टेट्राड, तो मतलब सिक्सटीन क्रोमोसोम, अब सिक्सटीन में से एट ये रिसीव करेगा, एट ये रिसीव करेगा, तो टू एन से एन। फिर सेकंड तो आपका एजिमाइटोसिस है। तो जो दोनों आपके सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है, एक तो आपका वेरिएशन और एक टू एन से एन होना, ये एनाफेज फर्स्ट में ही हो जाता है कि एनाफेज फर्स्ट में क्रोमेटिड स्प्लिटिंग नहीं होती है, सेंटर में स्प्लिटिंग नहीं होती है, ओनली होमोलोगस पेयर में से, पेयर में हर पेयर में दो हैं तो पेयर में से क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं। क्लियर है? तो आप समझ सकते हैं कि मेटाफेज फर्स्ट में जब लाइन अप हुए, टू मेटाफेजिक प्लेट बनी, तो बाइवेलेंट आर एट, तो एट बाइवेलेंट का मीन हो गया कि each bivalent have two chromosome, her bivalent में दो क्रोमोसोम है तो सिक्सटीन क्रोमोसोम। अब जब मेटाफेज फर्स्ट के बाद में मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट हुआ, तो मियोसिस फर्स्ट मतलब एनाफेज फर्स्ट, टीलोफेज फर्स्ट, तो क्रोमोसोम जो टू डॉटर सेल बनी तो टू एन से एन तो एट एट, और फिर आगे भी डायड मोनाड में चेंज होता था एट एट और एट एट। क्लियर? तो कह रहा है कि product of meiosis first and meiosis second respectively, तो आपका हो जाएगा एट एट। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, थर्ड।
क्लियर? क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। तो 158 के अंदर थर्ड आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट अपन देखते हैं, तो यहां पर भी मैं आपको कहना चाहता हूं स्टूडेंट्स की जो मियोसिस में प्रोफेज फर्स्ट में लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, उनके कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर, और फिर आपका डबल मेटाफेजिक प्लेट, फिर एनाफेज को बहुत अच्छे से फर्स्ट को, सेकंड में कोई प्रॉब्लम नहीं। और जो डीएनए अमाउंट है वो टू सी से फोर सी एस में, फिर फोर सी से वापस टू सी टू सी हो जाएगा, फिर वन सी वन सी होगा। तो जीवन के कंपेरिजन में हाफ और एस के कंपैरिजन में one by four, but mitosis में तो डीएनए अमाउंट डबल होती है, क्रोमोसोम नंबर तो रिमेन कांस्टेंट, और वो टू सी फोर सी होती है तो वापस टू सी टू सी हो जाती है, जैसी जीवन की तरह एस से आपका आधा। तो आप ध्यान देना वहां पर जो पूरा स्टेप्स हैं वहां पर आपको प्रॉपर ध्यान से उन क्वेश्चंस को करना जरूरी है। क्वेश्चन 159, कितने पेय पदार्थ का निर्माण आसवन द्वारा होता है? Whisky, brandy, wine, rum, how many beverage are produced by distillation? आप जानते हैं कि जनरली ईस्ट जो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में पार्ट करता है और नेचुरली, नेचुरल मीडियम में आप जानते हो कि 13% तक जाती है, उसकी डेथ हो जाती है। तो मतलब नेचुरली जो अल्कोहलिक ड्रिंक्स हैं उनमें बिलो 30% अल्कोहल ही हो सकता है। उसके बाद में अगर आपको अल्कोहलिक परसेंटेज को इंक्रीज करना तो डिस्टिलेशन प्रोसेस के द्वारा। तो वाइन और बियर आपको अच्छे से पता है कि वाइन और बियर नॉन डिस्टिलेटेड हैं, ये नेचुरल ऐसे आपको ऑब्टेंड होते हैं। क्लियर? क्योंकि यहाँ six to nine percent, three to six percent आपका हो गया। लेकिन आप जानते हैं कि जो विस्की है, ब्रांडी है, रम है, ये आपके क्या है, डिस्टिलेटेड है। तो कित यहाँ हो गया कितने पेय पदार्थों का निर्माण आसवन यानी डिस्टिलेशन से हुआ, तो डिस्टिलेटेड कौन है? Whisky, brandy, rum. Wine beer को छोड़ दो तो थ्री आपके हो गए, तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर आपका हो जाएगा। वन फिफ्टी नाइन का आंसर फोर हो गया। क्लियर? अब आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 160। तो क्वेश्चन नंबर 160, मानव इंसुलिन के दो पॉलीपेप्टाइड आपस में किसके द्वारा संयोजित होते हैं? Two polypeptide of human insulin. तो जो ह्यूमन इंसुलिन के आप इंसुलिन की स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, वहां पर जो दो उसमें श्रृंखला चेन पढ़ते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होगा, फास्फो डाइस्टर बॉन्ड, एस्टर बॉन्ड आपका डीएनए में होता है, संयोजन नहीं होगा, डाइसल्फाइड हो जाएगा, तो डाइसल्फाइड ब्रिज हो आपका हो जाएगा। क्लियर? तो 160 का भी क्या हो गया? 4 हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 161, पूसा गौरव रैपसीड मस्टर्ड एक संकर किस्म है। Pusa Gaurav is hybrid variety of rapeseed, किसके प्रति रेजिस्टेंस है? ये भी आपको बहुत अच्छे से करना है। आपको प्लांट ब्रीडिंग के अंदर पहले डिजीज रेजिस्टेंस, तो डिजीज रेजिस्टेंस आप वैरायटी बनाई कैसे, तो उसके लिए आपको वहां अच्छे से बताया गया कि उसका जो विल्ड रिलेटिव है यानी क्लासिकल प्लांट ब्रीडिंग या म्यूटेशन ब्रीडिंग। क्लियर? तो आप या तो ये कराएं या फिर आप समझ सकते हैं कि भाई वहां पर जो डिजीज रेजिस्टेंस के लिए फिर आपको एक टेबल दी गई, फिर आपका इंसेक्ट और पेस्ट रेजिस्टेंस, तो आप जानते हो वहाँ पूसा स्वर्णिम और कर्ण राय वो तो दे रखा है पहले, फिर आपका एक आगे की टेबल है, तो उन दोनों टेबल को किसके प्रति रेजिस्टेंस है, कैसे वो तरीके से कि वहां से क्वेश्चन आता है भाई। तो यहाँ इंसेक्ट पेस्ट के प्रति रेजिस्टेंस है, एफिड्स के प्रति जो पूसा गौरव है वो एफिड के लिए आपकी रेजिस्टेंस है। क्वेश्चन नंबर जो आपका 161 है उसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा, और पूरी टेबल्स को वहां पर आप क्लियर कर लीजिएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 162, असत्य कथन का चयन कीजिए, सेलेक्ट the incorrect statement. तो यहां पर आपको जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है उसको आपको सिलेक्ट करना है। जनरली आप देखते हो जो इकोसिस्टम के फंक्शन होते हैं, तो इकोसिस्टम के जो स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट होते हैं वो तो जैसे कि अपन कहते हैं सॉइल कॉम्पोजिशन है, ह्यूमस कंटेंट है, या फिर जो स्पीसीज कॉम्पोजिशन है, लिविंग मतलब प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, क्लियर, डिकम्पोजर, ये सारी बात हो गई। और आप जानते हैं कि जो मिनरल कॉम्पोजिशन है, ये सारी बात है। उसके बाद आप जानते हैं कि देखिए कि जो उसके फंक्शनल एस्पेक्ट है, प्रोडक्टिविटी है, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग है, एनर्जी फ्लो है, क्लियर। तो ये जो भी डिकम्पोजिशन है, तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ जो प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड है, gross primary productivity of an ecosystem is the rate of consumption of organic matter during respiration. ये गलत बात होगी, क्योंकि ग्रोस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी तो टोटल प्रोडक्शन है, टोटल फोटोसिंथेसिस है, यूनिट एरिया में यूनिट टाइम में, पर यूनिट एरिया में जो ग्रीन प्लांट हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, वो यूनिट एरिया में यूनिट टाइम में जो टोटल ऑर्गेनिक मैटर सिंथेसाइज करते हैं दैट is primary productivity, और जो टोटल फोटोसिंथेसिस या total organic synthesize that is GPP. फिर वो अपने रेस्पिरेशन में कंज्यूम करते हैं, जो रिमेनिंग रहता है that is NPP, net primary productivity. और फिर सेकेंडरी यानी आप जानते हैं कि ऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक जो कुछ हर्बीवोर्स होते हैं वो सिंथेसाइज करते हैं, तो आपका सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी होता है। बट आप जानते हैं इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक ओनली प्राइमरी में बनता है, क्लियर। अब आप देखते हैं तो इसलिए रॉन्ग हो गया अभी। Net primary productivity is the available biomass for the consumption of heterotrophs. Net प्राथमिक उत्पादकता परपोषक खपत के लिए उपलब्ध, हाँ सही बात है, जो आगे के ट्रॉफिक लेवल के लिए या फिर जो हर्बीवोर्स के लिए या फिर जितने भी कंज्यूमर है एनिमल्स के लिए जो अवेलेबल बायोमास है दैट इज एनपीपी, क्योंकि जीपीपी सकल प्राथमिक उत्पादकता minus R gross primary productivity minus R respiration, तो रिमेनिंग पार्ट आपका क्या है, एनपीपी। फिर देखिएगा प्राथमिक उत्पादकता एक सुनिश्चित क्षेत्र में पादप प्रजाति निवास पर निर्भर करती है। Primary productivity depend on the plant species in a particular area. तो आप समझ सकते हैं कि ये भी आपका करेक्ट है। द्वितीयक उत्पादकता उपभोक्ताओं के द्वारा नए कार्बन तो secondary productivity is the define the rate of formation of new organic matter by consumer, तो ये भी करेक्ट है कि जो हर्बीवोर्स लेवल पे, कंज्यूमर लेवल पे। तो मैं आपसे कहता हूं कि भाई यहां पर रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा हो गया, फर्स्ट हो गया। आपसे पूछा इनकरेक्ट, तो 162 क्वेश्चन में आपका आंसर क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा 163, निम्न में से कौन सा कथन सही है? Which of the following is correct statement, आपसे करेक्ट स्टेटमेंट की बात की है। तो in India GEAC will be make decision regarding the validity of GM crop जो होती है, genetically modified research and safety of in introducing GM organism for public service. तो आप अच्छे जानते हैं जीईसी, जीईएसी की आपको फुल फॉर्म दे रखी है बायोटेक्नोलॉजी के अंदर, और ये आप जानते हैं कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आपको यहाँ दे रखी है, करेक्ट बात है, क्लियर। फिर सुनहरी धान अपनी सुगंध और स्वाद के लिए मशहूर है, तो golden rice is distinct for unique aroma, ये सही, बट 27 ये आपको गलत दे दिया, और ग्रोन इन इंडिया। फिर आप देख रहे हैं कि भारतीय संसद में यानी the Indian parliament did not, तो did not यहाँ पे रॉन्ग हो गया, क्लियर, आप अच्छे से जानते हैं। और यहाँ विटामिन बी ट्वेल्व है, तो इलेक्टिव आप समझ सकते हो विटामिन बी ट्वेल्व रॉन्ग हो गया। तो क्वेश्चन का आंसर क्या आया, फर्स्ट, क्लियर है। तो 163 क्वेश्चन का आपका आंसर क्या है भाई, फर्स्ट है। नेक्स्ट देखिएगा 164, what is hidden hunger, कि कई लोगों को तो खाना ही नहीं मिलता, वो तो रियल में है हंगर यानी भुखमरी है। फिर आप जानते हो कुछ लोग हैं जो खाना तो मिलता है लेकिन जो मिनरल न्यूट्रिएंट्स इनकी कमी हो जाती है, क्योंकि वो कुछ ऐसी चीज़ें खाते हैं जिनमें मिनरल ही नहीं होते। आपको कोल्ड ड्रिंक्स है, बिस्किट चिप्स ये नहीं खाने चाहिए, आपको फ्रूट्स हैं, आपको बहुत अच्छे से मिल्क प्रोडक्ट्स हैं, या जो बहुत ही हेल्थी फूड होता है वो आपको करना चाहिए। तो देखिएगा कि हिडन हंगर आपको वहां पर दे रखी है, जब लोग शिकार होते हैं सूक्ष्म पोषक प्रोटीन विटामिन की कमी के, ये एकदम करेक्ट है। When people suffer from deficiency of micronutrient protein vitamin, when people suffer from deficiency of protein fat और कार्बोहाइड्रेट, फैट कार्बोहाइड्रेट तो मेन रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट होते हैं, clear. When people suffer from deficiency of fat vitamin, नहीं नहीं, तो आप समझ सकते हैं कि जो आपका क्वेश्चन 164 है उसका आंसर आपका क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन 165, कौन से मुख्यतः गैसेस चक्र, which one of the mainly gaseous cycle. आप अच्छे जानते हैं कि जो बायो जियो केमिकल साइकिल है, बायो एंड लिविंग, जियो यानी जो रॉकरी है और मिनरल, तो बायो जियो केमिकल साइकिल में जो गैसेस साइकिल होता है उनका जो रेजोवियर होता है, भंडारक होता है, वो एटमोस्फियर है। और आप समझ सकते हैं जो सेडिमेंट्री साइकिल है, सल्फर बोथ में आता है लेकिन मेनली फास्फोरस, वो सेडिमेंट्री साइकिल है जिनका रिजर्वियर क्या होती है, रॉक होती है, अर्थ क्रस्ट होती है, क्लियर। तो यहां देखिएगा कि कैल्शियम फॉस्फोरस तो सेडिमेंट्री है, सल्फर भी जनरली सेडिमेंट्री है, लेकिन कार्बन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, ये आपके होते हैं गैसियस साइकिल। तो according this question answer will be 4। तो आप समझ सकते हैं कि जो क्वेश्चन 165 है उसका आंसर आपका क्या हो गया है, 4 हो गया है, क्लियर। नेक्स्ट अपन आपके सामने देते हैं क्वेश्चन नंबर 166, स्तंभ फर्स्ट तथा सेकंड का मिलान। तो पिछली बार बहुत अच्छे क्वेश्चन आए NEET 2021 में, मैच the column के बहुत सारे क्वेश्चन है, लेकिन वहां एक ट्रिक आ गई थी, कोई एक कॉलम अगर आपको परफेक्टली याद है तो वहां क्वेश्चन सोल्व हो रहा था, बट हो ऐसा कोई जरूरी नहीं कि हमेशा ऐसा हो, तो आपको बहुत प्रिपरेशन के साथ चलना है। Match column first with column second and choose the correct option, clear. अब देखिएगा कि bud in axil of the leaf, her leaf चाहे सिंपल हो चाहे कंपाउंड, जो मेन लीफ होती है उसके एक्सिल में एक्सिलरी बड होती है। तो लीफ Have axillary bud in its axil, जो उसका कक्ष होता है एक्सिलरी बड होती है। तो ये सिंपल लीफ की बात हो जाएगी mainly. Outer layer of seed coat, तो सीड कोट जो होता है डाइकोट में, सीड कोट में दो लेयर होती है, आउटर सीड कोट टेस्टा और इनर आपका टेगमेन। तो यहाँ जब टेस्टा दे दिया तो ये इससे इसी से मिल गया। स्पाइन, तो जो कैक्टस होता है नागफनी में लीफ मॉडिफाइड इनटू स्पाइन होता है, तो ये कैक्टाई हो गया। और मॉडिफाइड लीव्स दिया ना, फिर leaves modified to catch insect, वो पिक्चर प्लांट में, एवेनस फ्लाई ट्रैप में। Fleshy leaves with store food, तो गार्लिक और ऑनियन, जो आपका ए PMT 2014 का क्वेश्चन है कि गार्लिक और ऑनियन में, ये ऑनियन में ये आपका एपिकल बड है, ये रेडियो सिस्टम बड जो ये कंसेंट्रिक लीव्स होती है, ये फ्लैसी होती है, एडिबल, तो एडिबल लीव्स इनमें होती है। ये अच्छा क्वेश्चन है। स्टेम का मॉडिफिकेशन और लीव्स का मॉडिफिकेशन जो NEET 2014 में ए PMT 2014 में आपका क्वेश्चन था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अब आप मैच कर दीजिएगा ए, तो ए आपका होता है फोर से, अब ए में फोर का एक ही ऑप्शन है तो ए में फोर आ जाइएगा। फिर एक में आपको ने एक पकड़ लिया ऑप्शन, इसमें भी है, लेकिन फिर बी, तो बी आपका है कि outer layer of pseudo testa third, तो बी में या थर्ड या सेकंड, तो आपका आंसर क्या हो गया, थर्ड हो गया। फिर सी में देख लीजिएगा, सी में आपका क्या है, सेकंड है। फिर डी में देख लीजिएगा, डी में आपका फर्स्ट है, ई में आपका फिफ्थ है। क्लियर? तो मैं कहता हूं कि जो क्वेश्चन नंबर 166 है उसका आंसर आपका थर्ड है, तो यहां पर थर्ड आंसर कर रहे हैं। क्लियर है? और कई सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए। फिर देखिएगा क्वेश्चन नंबर 167, तो स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 167 जो है, यदि एक आवर्त बीजी की जड़ की कोशिका में 12 क्रोमोसोम है, if the cell in the root of an angiosperm have 12 chromosome, 12 chromosome है, तो 6 क्रोमोसोम का कोई भी बता दीजिएगा कि जो भी एंजियोस्पर्म प्लांट है, एंजियोस्पर्म में main plant body dear students क्या है, स्पोरोफिटिक है, बीजाणुद्भिद है और हाईली ऑर्गेनाइज्ड है, बहुत संगठित है। जड़ तना पत्ती, जाइगोट से एम्ब्रियो, सीड, सीड में रेडिकल टू एन, उससे रूट, प्राइमरी रूट, फिर प्लूम्यूल से सूट, स्टेम, फिर रूट स्टेम लीव्स वेजिटेटिव जो लीव टू एन, फिर फ्लावर में भी कैलिक्स कोरोला सब टू एन, फिर आपका एंथर वाल टू एन, अंदर आपका जब माइक्रोस्पोर जेनस टिश्यू या मेगास्पोर जेनस टिश्यू में माइक्रोस्पोर मदर सेल यानी पोलन मदर सेल और मेगास्पोर मदर सेल वो टू एन लास्ट सेल, फिर स्पोरिक मेसिस तो माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर एन, फिर माइक्रोस्पोर आगे two three cell pollen grain, two male gamete और वेजिटेटिव सेल, और मेगास्पोर का जो न्यूक्लियस है free nuclear division seven cell eight nuclei embryo sac, तो थ्री एंटीपोडल वन एग टू सिनर्जिड, और आप समझ सकते हैं कि जो सेंट्रल सेल में दो पोलर न्यूक्लियाई, ये आपके हैप्लोइड है। तो आप देखिएगा कि वहां एंडोस्पर्म की बात हो तो थ्री एन है, लीफ सेल वेजिटेटिव पार्ट है टू एन है, बीजपत्र कोशिका टू एन है। बट आप जानते हो कि जो साई कोशिका यानी देखो सिनर्जिड यानी जो एग एपेटस होता है वन एग और टू सिनर्जिड, तो ये एन है, क्लियर। तो एंडोस्पर्म सेल थ्री एन है, लीफ सेल टू एन है, ये भी टू एन है, बट सिनर्जिड क्या है वहां पर एन है, क्लियर है। तो आपको प्लोइडी लेवल को आपको मतलब जिम्नो का एनजीओ का सारा उसको बहुत ध्यान देना है। बाद में कभी आगे मेजर में टाइम मिलेगा तो आपको लाइफ साइकिल पैटर्न थोड़ा और बता देंगे। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 168, तो 168 है wind pollinated flower differ from insect pollinated flower. तो ध्यान दीजिएगा कि आपने अभी जो 167 क्वेश्चन देखा उसका आंसर फर्स्ट था, और अब 168 क्वेश्चन, तो यहां दिया है wind pollinated flower differ from insect pollinated flower in having. भाई देखो जब आप पोलिनेशन पढ़ें तो पहले तो pollination transfer of pollen grain anther to stigma, फिर autogamy with in a flower, एक ही फ्लोर के एंथर से उसी की स्टिग्मा पर पोलन जाए, फिर आप जानते हो कि सेम फ्लोर है ना, और फिर आप समझ सकते हो कि जीटोनोगेमी जहां between two but same plant, same plant के दो फ्लोर में हो, और xenogamy different flower different plant but same species. Yes, पहले वो कंसेप्ट क्लियर करें, फिर आप जानते हैं कि सेल्फ पोलिनेशन की जो कंट्रोवर्सीज हैं उनको क्लियर करें, फिर क्रॉस पोलिनेशन की करें, फिर क्रॉस में एबायोटिक विंड पोलिनेशन होता है, तो कोई भी एबायोटिक के द्वारा या पोलिनेटिंग एजेंट होते हैं तो एबायोटिक और बायोटिक होते हैं, तो वहां आपको तीन चीज, फ्लावर की क्या कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर है, क्या विशेषताएं हैं, फीचर्स हैं, और पोलन ग्रेन, जैसे एबायोटिक में मान लो विंड और वाटर है तो वहां फ्लोर को कोई मॉडिफिकेशन लेना ही नहीं है, वो नॉन अट्रैक्टिव होंगे, फ्रेगनेंस नहीं होगी, स्मॉल होंगे, वो आप जानते हैं कलरलेस होंगे, क्लियर। जबकि आप जानते हैं विंड पोलिनेशन में पोलन ग्रेन होंगे, वो दो बार तीन बार NEET में क्वेश्चन आ गया, तो पोलन ग्रेन जो होंगे एनिमोफिली में, एयर पोलिनेशन में, वो लाइट वेट, नॉन स्टिकी, और आप समझ सकते हैं कि लाइट वेट होंगे, नॉन स्टिकी होंगे, स्मॉल होंगे, और बिल्कुल लाइट वेट, नॉन स्टिकी है ना, रफ आपके होंगे। बट आप समझ सकते हो कि स्टिग्मा। फिर आप जानते हो जो इंसेक्ट पोलिनेटेड होते हैं तो इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने फ्लावर बहुत लार्ज अट्रैक्टिव होंगे या फिर इन्फ्लोरेंस फॉर्म में होंगे, और जो आप समझ सकते हैं फ्रेगनेंस होगी, क्योंकि सबसे पहले इंसेक्ट जो आपका अट्रैक्ट होता है स्मेल, फिर कलर और फिर नेक्टर, समझ गए। फिर आप जानते हो कि वहां जो पोलन ग्रेन होंगे वो पोलन किट है, तो स्टिकी, लार्ज और स्टिकी आपके हो जाएंगे। तो इनको कैटेगराइज करके आपको क्लियर करना है। अब यहाँ तो आपको फ्लावर की बात की है, तो वायु परागित पुष्प, कीट परागित से किसको रखने में, तो विंड पोलिनेटेड को आपको डिफर बताना है। तो देखिएगा विंड पोलिनेटेड छोटे दलपुंज, चिपचिपे परागण, ये स्टिकी नहीं हो सकता है, स्मॉल पेटल हो सकता है, नहीं स्टिकी गलत हो गया। फिर coloured petal and large pollen, ये भी गलत हो गया। Small coloured petal and heavy pollen, ये भी गलत हो गया। नो पेटल, जनरली पेटल जो है क्योंकि कलर फॉर्म होती नहीं, पेटल जनरली तो ग्रीन वो कलरफुल होंगे तो वो होता ही नहीं। And light weight, dry, dry, light weight और नॉन स्टिकी होते ही। और जनरली जो एयर पोलिनेटेड होते हैं, एनिमोफिली होती है, विंड पोलिनेटेड होते हैं, वो फ्लावर बिल्कुल स्मॉल और या इन्फ्लोरेंस फॉर्म में आप देखते हो बाजरा में, मेज में, ना ही उनमें कोई कलर होगा, नो अट्रैक्टिव होंगे, क्लियर। तो और वहां पर जो पॉलन्स हैं, तो इनको बहुत अच्छे से क्वेश्चन आप जानते हैं कि इसके अकॉर्डिंग आपका फोर ही आंसर हो सकता है। तो 168 का आपका आंसर क्या है, फोर है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 169, द्विदुर्गीय अवस्था इन डायडायनेमस कंडीशन। मैं आपको कहता हूं कि ए आई PMT या NEET एग्जाम 2016 का पेपर था, सेकंड पेपर था, बहुत अच्छे लेवल का क्वेश्चन आया था, बहुत अच्छे बच्चों ने क्लियर किया था कि जो एक फ्लावर में स्टेमन होते हैं, जैसे कि एंड्रोसियम होता है उसमें कई सारे स्टेमन हो सकते हैं, तो जनरली एक फ्लावर के जो स्टेमन होते हैं उनमें जो स्टेमन में जो फिलामेंट होता है वो जनरली सेम लेंथ के होते हैं, बट कुछ में वेरिएबल लेंथ भी होती है। तो यहाँ दो कंडीशन है, एक कंडीशन आपकी होती है टेट्राडायनेमस, ये क्वेश्चन आया आपका टेट्राडायनेमस, ठीक है। यहाँ मैं पूरा क्लियर कर देता हूं कि सिक्स स्टेमन होते हैं, two plus four, two short four long. एक कंडीशन होती है डायडायनेमस जो आपको दे रखी है, यहाँ आपके फोर स्टेमन होते हैं, टू प्लस टू। अब जो टेट्राडायनेमस कंडीशन हो तो ब्रेसिकेसी फैमिली, जो मस्टर्ड फैमिली है ना, मस्टर्ड है, ब्रेसिका जो सरसों है या फिर गोभी है आपकी, है ना, और आप जानते हैं कि मूली सलजम जो ब्रेसिकेसी फैमिली है, और साल्विया में डायडायनेमस होता है। तो वहां तो क्वेश्चन ऐसे पूछा गया था भाई वेरिएबल लेंथ है, तो जनरली एनसेट ने सरसों साल्विया, मस्टर्ड और साल्विया दो ही लिख रखा है, लेकिन अब मस्टर्ड पूरी फैमिली लेनी है, तो वहां छह एग्जाम्पल आए थे, उनमें चार सेलेक्ट करने थे, मस्टर्ड, सलजम और मूली, ये तीन तो ये, और आप जानते हैं कि एक आ, मतलब आपका आया था साल्विया, क्लियर। लेकिन साल्विया तुलसी में आपकी डायडायनेमस कंडीशन होती है साल्विया में, तो वहां देखो कि सिक्स स्टेमन नहीं होगा, फोर स्टेमन और फोर लॉन्ग और टू ये भी नहीं होगा, केवल फोर, केवल फोर जिनमें टू स्मॉल और टू लार्ज, यानी only four stamen are present in which two stamen are long और टू स्टेमन शॉर्ट। तो ये डायडायनेमस में फोर होते हैं और टू लॉन्ग और टू शॉर्ट होते हैं, जबकि टेट्राडायनेमस में सिक्स होते हैं। तो यहाँ वन सिक्स नाइन जो आपका क्वेश्चन है, मैं आपको कहना चाहता हूँ आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड, थर्ड आंसर यहाँ बिल्कुल करेक्ट है। और ये सोलह का क्वेश्चन आप अच्छे से कर लें मेरे बेटा, मेरे राजा बेटा रानी बेटे, आप बहुत अच्छे बच्चे हैं, बहुत खुश हैं, एकदम ध्यान रख एनर्जी के साथ, दिमाग ही मत लगाओ यार, किसी दंगल में एक आधा क्वेश्चन गलत हो जाए तो क्या आपका स्कोर कम हो जाएगा? बिल्कुल नहीं होगा, भगवान गलत करा देता है कि आप उन परेशानियों से गुजर कर उन चीजों को आप तैयार कर लें। तो देखिएगा कि ये आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 170, नीचे दिए गए कार्यों में कौन सा मुख्यतः पादप उत्तक है? The main function is the plant tissue. भाई ये टिश्यू कौन सा, पहले बात ये दिमाग लगाओ। जनरली आपके दिमाग में तो भी पेरेन्काइमा का भी लगभग सा ऐसा आपका डायग्राम होता है, लेकिन नहीं पेरेन्काइमा नहीं, आप वहां देखना पेरेन्काइमा में तो ऐसे टेट्रासेंट ऐसे कई सारे सेल्स होती हैं, आईसीएस होते हैं। यहाँ देखो आईसीएस नहीं और कोनों पे थिकनिंग है, तो जहां कॉर्नर पर अनइक्वल थिकनिंग होती है और पेक्टिन का ज्यादा थिकनिंग है, फिर हेमिसेलुलोज भी है, तो वो आप जानते हो थिकन कॉर्नर्स अनइक्वल थिकनिंग, वो आपका होता है कोलेनकाइमा। और कोलेनकाइमा लिविंग मैकेनिकल टिश्यू है, जीवित यांत्रिक उत्तक है। तो आप जानते हो जनरली इसमें क्लोरोप्लास्ट हो सकते हैं तो फोटोसिंथेटिक ही हो सकता है, लेकिन ये जो भी मोनोकोट में तो कहीं है ही नहीं, और डाइकोट में भी अंडरग्राउंड पार्ट में नहीं है, ओनली जो एरियल पार्ट है, और वो भी वुडी स्टेम नहीं, ओनली एंड ओनली जो सॉफ्ट स्टेम आपका है प्राइमरी स्ट्रक्चर वाला। तो ध्यान दीजिएगा कि स्टोरेज ऑफ न्यूट्रिएंट ऐसा नहीं, प्रोवाइड बुआंकी टू सबमर्ज प्लांट, बुआंसी यानी उत्प्लावनता, वो तो आपका एरेनकाइमा होता है। Mechanical support to growing part of plant, जो यंग स्टेम होता है, ग्रोइंग पार्ट होता है, उसको ये मैकेनिकल सपोर्ट देता है। क्लियर है? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आपका था। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 171, चित्र में दिखाए गए संवहन पुल मुख्यतः किसमें पाए जाते हैं? The vascular bundle shown in the diagram is most likely. भाई आपके सामने जो वेस्कुलर बंडल है, मैं कहता हूं कि यहां भी कंसेप्ट, अ, साल दर साल जो आपका, अ, क्वेश्चन आता है, अ, मैं कहता हूं कि जैसे कि वेस्कुलर बंडल भी जो तीन टाइप के आपके हैं, सबसे पहले कंस, सबसे पहले रेडियल वीवी होते हैं। रेडियल वीवी का मीन होता है कि जाइलम फ्लोएम साथ साथ हैं बट not same radius, वो साथ साथ हैं, टुगेदर हैं, लेकिन आप समझ सकते हैं कि इस फॉर्म में है, जैसे कि यहाँ प्रोटोजाइलम, यहाँ मेटाजाइलम, एक्सार्क, फिर ये जैसे कि फ्लोएम, फिर आपका प्रोटोमेटाजाइलम, फिर आप जानते हो कि फ्लोएम है, फिर आप जानते हो कि प्रोटोमेटा ऐसे, क्लियर। तो आप जानते हैं रेडियल वीवी होते हैं। फिर कंजॉइंट कि जब जाइलम फ्लोएम एक ही रेडियस पे हो, सेम रेडियस पे, अब कंजॉइंट मतलब आउटर फ्लोएम और इनर जाइलम, तो वो कॉन्जॉइंट कोलेटरल, बट बीच में कैम्बियम, ये मेरिस्टेमेटिक कैम्बियम हो तो कॉन्जॉइंट कोलेटरल ओपन सीसीओ, और ये कैम्बियम एब्सेंट हो तो सीसीसी कॉन्जॉइंट कोलेटरल क्लोज। अब मोनोकोट स्टेम और देखो ऑल रूट्स डाइकोट और मोनोकोट में रेडियल, और मोनोकोट स्टेम और लीव्स में तो आपके होते हैं सीसीसी कॉन्जॉइंट कोलेटरल क्लोज, और डाइकोट स्टेम में आपके क्या होते हैं कॉन्जॉइंट कोलेटरल आप ओपन। देखिएगा फ्लोएम और जाइलम सेम रेडियस पे और जॉइंट है तो कॉन्जॉइंट हो गया, आउटर फ्लोएम इनर जाइलम है तो कॉन्जॉइंट कोलेटरल हो गया, कोलेटरल हो गया। बीच में कैम्बियम है, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम, प्राइमरी मेरिस्टेम जो एकमात्र कैम्बियम है जो प्राइमरी है, तो ये आपका हो गया CCO conjoint collateral open in dicot stem. और आप सारे टाइप के वीबी को दिमाग से तरीके से आप क्लियर कर लें, क्वेश्चन आने का चांस भी क्लियर, तभी ऐसे दिया है, सिंपल पेपर रखा है, सारे, अ, चीजों को इंक्लूड करने की कोशिश की है। अब नेक्स्ट आप देखिएगा अंतरपुलेधा तथा काकेधा, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम और कोर कैम्बियम। तो आप भी जानते हैं कि जैसे डाइकोट स्टेम में जो वेस्कुलर कैम्बियम होता है पार्शियली प्राइमरी पार्शियली सेकेंडरी, क्योंकि डाइकोट स्टेम में ये पेरिसाइकिल है, ये भी आपको मैंने वीबी बताया थे, कॉन्जॉइंट कोलेटरल ओपन है और सिमिलर साइज के हैं, एक रिंग में है। फिर ये जो ऐसे आपके वीबी हैं, और फिर आप अच्छे जानते हो कि यहाँ, उम, पिथ है, ये मेडुलरी रेज है। अब मेडुलरी रेज में डी डिफ्रेंशिएशन होता है तब आपका बनता है मेडुलरी रेज, जो प्राइमरी पेरेन्काइमा उसमें डी डिफ्रेंशिएशन से आपका फॉर्म होता है इंटरफेसिकुलर।
और जो कोर कैम्बियम है वो तो आप जानते हो कि जो हाइपोडर्मिस होती है कोलेनकाइमा उसमें डी डिफरेंशिएशन से फॉर्म होता है। तो ये जो इंटरफेसिकुलर कैम्बियम और कोर कैम्बियम है, generally except a single cambium intrafascicular, उसको छोड़ दो, all cambium are secondary meristem. तो सेकेंडरी मेरिस्टेम तो प्राइमरी परमानेंट में, प्राइमरी परमानेंट में आप जानते हैं कि या डी डिफरेंशिएशन से प्रोड्यूस होता है। भाई देखो प्राइमरी मेरिस्टेम से डिफरेंशिएट होकर परमानेंट जनरली डिवीजन लॉस्ट कर चुका है, फिर वो डिवीजन को रिगेन करते हैं सेल्स, और जब परमानेंट सेल में वापस डिवीजन की कैपेसिटी यानी गेन ऑफ डिवीजन और लॉस ऑफ फंक्शन होता है तो प्रोसेस होती है डी डिफरेंशिएशन। तो यहाँ सेल का क्या हो रहा है, कोशिका निर्विभेदन, सेल डी डिफरेंशिएशन होता है, इंग्लिश में आप अच्छे से देख लीजिएगा। तो 172 क्वेश्चन जो आपका है वहां आपका आंसर है थर्ड। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 173, निम्न में कौन सा कथन गलत है, which of the following statement is incorrect, कौन सा कथन गलत है। तो देखिएगा mitochondria unless specially stain are not easily visible under the microscope, कि माइटोकॉन्ड्रिया को आप एक स्पेसिफिक स्टेन जेनस ग्रीन से अपन स्टेन करते हैं, नहीं करेंगे अच्छे से नहीं दिखेगा। फिर देखो physiological activity of the cell determine the number of mitochondria per cell, कि भाई कितनी नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया डिपेंड करता है, फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी सही है। Mitochondria power house of cell has DNA RNA ribosome and enzyme so it can survive outside, नहीं नहीं आउटसाइड नहीं कर सकता है क्योंकि मोस्ट ऑफ एंजाइम के लिए वो साइटोप्लाज्म में डिपेंड करता है। Mitochondria increase their number by binary fission division, ये सही है, बट यहाँ पर आपका थर्ड क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो देखिएगा कि जो क्वेश्चन आपका 173 है तो 173 का आंसर क्या हो गया, थर्ड हो गया, बिल्कुल आपकी बात सही है। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 174, निम्न में से कौन सी चित्रात्मक प्रदर्शन nucleotide, which one of the following the diagrammatic representation nucleotide. तो कैसे बनता है न्यूक्लियोटाइड भाई, सबसे पहले पेंटोज शुगर, दो टाइप की डीऑक्सीराइबोज और राइबोज। अब डीऑक्सीराइबोज के फर्स्ट कार्बन पे कोई न्यूक्लियोटाइड, सॉरी कोई एन टू सारक, nitrogen base, purine pyrimidine, generally adenine आ गया, तो वो सबसे पहले बना न्यूक्लियोसाइड। क्लियर। फिर फिफ्थ कार्बन अगर फास्फेट ग्रुप आ जाए तो न्यूक्लियोटाइड। तो देखिएगा ये आपका यूरिडीन नहीं, ये देखिएगा कि आपका एन टू बेस है, ये आप देखिएगा कि ये पेंटोज शुगर है, यहाँ पर एडेनिन है और एक कार्बन पे, और यहाँ आप देखिएगा कि फास्फेट ग्रुप है। तो जनरली आप देखते हो कि जो 174 क्वेश्चन है वो इजी आप पहचान जाएंगे, और यहाँ पर आपका आंसर क्या है, 4 है। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 175, N2 का उपापचय करने वाले सूक्ष्म जीव द्वारा संचालित अभिक्रियाएं शामिल है। Reaction carried out of N2 metabolism, कि जो N2 metabolism होता है, N2 cycle होता है, तो वहाँ N2 fixation एक प्रोसेस होता है, बायोलॉजिकल N2 fixation में, सिम्बायोटिक में जैसे नोड्यूल कैसे बनती है वो सारी बात। फिर आप जानते हैं एक नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस होता है, जहाँ सोइल में जो अमोनिया होता है, चाहे वो एटमोस्फियर से आए, N2 fixation से आए, फिर या अमोनिफिकेशन से आए, तो सोइल के अमोनिया को जनरली नाइट्रेट में, क्योंकि प्लांट मेनली सोइल से नाइट्रेट रूप में अपटेक करते हैं। क्लियर। तो आप समझते हैं नाइट्रिफिकेशन, तो first of all ammonia convert into nitrite, फिर नाइट्राइट, ये प्रोसेस आप जानते हो नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोकोकस। फिर नाइट्राइट इंटू नाइट्रेट नाइट्रोबैक्टर, तो फर्स्ट भी सही है सेकंड भी सही है, दोनों प्रोसेस को अपन नाइट्रिफिकेशन ऑक्सीडेटिव प्रोसेस है, और यहाँ जो बैक्टीरिया है वो कीमोऑटोट्रॉप्स हैं। ये सारे क्वेश्चन NEET के क्वेश्चन हैं। तो फिर आप देखिएगा कि यहाँ देखिए step first is carried out by Nitrosomonas Nitrococcus, correct है। स्टेप सेकंड नाइट्रोबैक्टर, ये भी करेक्ट है। Both step first second can be called nitrification, ये भी करेक्ट है। Bacteria carrying out the these step are usually photoautotroph, गलत हो गया क्योंकि वो कीमोऑटोट्रॉप होते हैं, क्योंकि वो सनलाइट को यूज ही नहीं करते हैं, वो किसी केमिकल का ऑक्सीडेशन करते हैं, क्योंकि ऑक्सीडेटिव प्रोसेस है उसमें जो एनर्जी ऑब्टेन होती है उसको शुगर सिंथेसिस में यूज करते हैं, तो कीमोऑटोट्रॉप्स हैं। तो आप समझ रहे हैं कि यहाँ फोटोट्रॉप्स दे दिया तो ये रॉन्ग हो गया। अब आपका जो क्वेश्चन 175 है, मैं कहता हूँ जो 175 में आपका आंसर क्या हो गया, 4 हो गया सीधा सीधा, क्योंकि आपसे क्या पूछा है, which of the following statement about these equation is not true. ये ध्यान रखना, सही नहीं है। कई बार क्या करेगा, सही पे अपन टिक कर देते हैं, सही नहीं है मतलब क्या है, इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट आपके सामने आ गया। नेक्स्ट आप क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 176, कोशिकाओं के नीचे दिए गए निरूपण में जल की गति। तो यहाँ आपको साई एस और साई पी दे रखा है, कभी कभी डीपीडी में ओपीटीपी देगा। अगर कुछ सेल में साई डब्ल्यू और फिर कभी कभी आपको ओपीटीपी भी दे दे तो साई डब्ल्यू और माइनस डीपीडी, क्लियर। अब यहाँ देखिएगा कि साई डब्ल्यू जो वाटर पोटेंशियल है तो साई एस सॉलिड पोटेंशियल और प्लस साई पी, तो यहाँ माइनस का टेन और प्लस का फाइव, तो आप जानते हो कि माइनस का फाइव आ गया। फिर यहाँ देखिएगा कि माइनस का सेवन और प्लस का वन, तो माइनस का सिक्स आ गया। यहाँ देखिएगा कि वही फाइव आएगा माइनस का, क्योंकि माइनस का फिफ्टीन प्लस का टेन तो माइनस का फाइव। अब इसका इसका तो इक्वल है वाटर पोटेंशियल, बट इसका लो है कि माइनस में जितनी वैल्यू उतना ही वाटर पोटेंशियल क्या हो रहा है, लो हो रहा है, क्लियर। अब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि देखिएगा कि x में तो इक्विलिब्रियम होगा, इधर भी जाएगा और इधर भी y, लेकिन x से भी और y से भी एक सेल में जाएगा z, clear. तो क्वेश्चन जो आपका है बेटा 176, उसका आपका आंसर क्या है, ये देखिएगा सेकंड है, ये हो जाएगा, इसमें दोनों हो जाएगा। ये बाकी आंसर क्यों नहीं होंगे, ये नहीं हो सकता है। यहां देखिएगा कि z से इधर पॉसिबल ही नहीं है, क्लियर। तो नेक्स्ट अब आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 177, पीएस सेकंड स्थित होता है, यानी पीएस सेकंड is located. तो ध्यान दीजिएगा बेटा, देखो यहाँ जो क्वेश्चन 2021 में साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन से आया था। जनरली कहते हैं कि भाई जो साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन तब आपका अकर होता है या संपन्न होता है जब when only and only PS first is functional, केवल एक ही फोटोसिन फंक्शनल रहता है। अभी इसकी पॉसिबल लोकेशन क्या होती है, स्टोमा लेमेली, क्योंकि वहां पीएस सेकंड एब्सेंट होता है और एनएडीपी रिडक्टेज होता नहीं है।
जबकि आप ग्रेना की बात करें तो ग्रेना के अंदर से ग्रेनम होती है, तो यहाँ ये जो अप्रेस्ड होता है इसमें जैसे ये मेम्ब्रेन है, फास्फोलिपिड की बाई लेयर है। अब ये जो फास्फोलिपिड की बाई लेयर है मेरे स्टूडेंट्स, मेरे प्यारे बच्चों, तो उसमें ये जो थाइलेकोइड्स होती हैं, अप्रेस्ड जो सब सरफेस होती है अप्रेस्ड, तो यहाँ देखिएगा कि जो अप्रेस्ड सरफेस होती है ना, उस अप्रेस्ड पे ही आपका क्या होता है, पीएच सेकंड होता है, और वहां वाटर का फोटोलाइसिस होता है जो अप्रेस्ड होती है then inner part की ओर, ताकि लुमेन में प्रोटॉन चले जाएं। तो यहां देखिएगा कि thylakoid, inner side of thylakoid membrane ये करेक्ट है, बट आउटर साइड पॉसिबल ही नहीं कि जो नॉन अप्रेस्ड है वहां तो पीएच फर्स्ट हो सकता है, सेकंड नहीं हो सकता है। और आप जानते हैं कि पीएच सेकंड कभी भी स्टोमा लेमेली पे तभी तो नहीं होता है, ठीक है। और आउटर साइड ऑफ थाइलेकोइड ये नहीं हो सकता, लुमेन में नहीं हो सकता, लुमेन साइड हो सकता है बट होगा थाइलेकोइड में, लुमेन ऑफ थाइलेकोइड मेम्ब्रेन, तो लुमेन में स्टोमा लेमिली पॉसिबल ही नहीं है। तो अकॉर्डिंग अगर इस क्वेश्चन को और ज्यादा अच्छा करते तो अप्रेस्ड सरफेस तो दबी हुई सतह होती है थाइलेकोइड पार्ट की, वहां आपका हो जाता। नेक्स्ट आप देखिएगा तो क्वेश्चन का आंसर तो फर्स्ट हो जाएगा। फिर अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 178। तो देखिए बेटा कि जो क्वेश्चन नंबर 178 है, number of ATP molecule required for the regeneration phase, यहां थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है। अगर आपको ऐसे कह देता कि ग्लूकोज होता है तो एक CO2 के फिक्सेशन से एक कार्बन फिक्स होता है, तो ग्लूकोज के फॉर्मेशन के लिए सिक्स टाइम केल्विन चलता है, तो रिडक्शन में टू एटीपी टू एनएडीपीएच और रीजनरेशन वन एटीपी, तो टोटल में तो थ्री आपका हो गया, लेकिन यहाँ केवल केवल रीजनरेशन फेज की बात की तो ग्लूकोज के लिए सिक्स सीओ टू, तो सिक्स टाइम आपका तो एटीपी वहां पर रिक्वायर्ड होता, तो यहाँ पर क्या आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो 178 क्वेश्चन का जो आपका आंसर है वो क्या हो जाएगा बेटा, फर्स्ट हो जाएगा। तो आपको ध्यान देना है और बहुत तरीके से आपको क्वेश्चन के आंसर करने हैं। क्लियर। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 179 कि पादप बिना श्वसन अंगों के कैसे श्वास लेते हैं, how plant can breathe without respiratory organ. कि जनरली आप देखते हो अपने अंदर तो एक रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, प्लांट में कोई रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है, लेकिन जनरली प्लांट का हर पार्ट अपने एक्सचेंज का ध्यान रखता है। बहुत कम डिमांड भी होती है, कम दूरी भी उनको लेनी पड़ती है। लीफ पर स्टोमेटा होता है, अगर हैवी पार्ट बन गया तो वहाँ लेंटिकल्स होते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग देखिएगा कि each plant part take care of it own exchange, plant do not represent great demand gas exchange only during transpiration, ये बात गलत हो गई। Large volume of gas exchange ये तो पॉसिबल ही नहीं। तो आपका क्या हो गया, थर्ड आंसर इसका हो गया। अच्छा क्वेश्चन है, वहां एनसीईआरटी के स्टेटमेंट को आप बिल्कुल क्लियर करें वहां पर, बहुत अच्छा है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 180, तो 180 क्वेश्चन देखिएगा मेरे राजा बेटा कि redox equivalent are removed in the form of two hydrogen atom from, तो आप जानते हो ग्लाइकोलाइसिस में जब सिक्स स्टेप होता है पीजीएल फोस्फोग्लिसराइड थ्री फॉस्फेट, वहां से आपका बनता है वन थ्री बाई पीजी। तो आप जानते हो कि fructose one six five fructose one six biphosphate होता है, वो थ्री थ्री कार्बन के दो पार्ट इसमें टूटता है, पीजीएल और DHAP। अब चाहे आप इसको पीजीएल के टू मॉलिक्यूल बोलते हैं, पीजीएल डी पहले ये जाता है फिर वो आ जाता है। तो एक बार पीजीएल से जो वन थ्री बाई पीजीएल होता है टू रेडॉक्स इक्विवेलेंट टू हाइड्रोजन, तो पीजीएल प्रोटॉन डोनर है। हालांकि जैसे फर्मेंटेशन में अगर अल्कोहलिक में तो एसिटल्डिहाइड C H three C H उसको गेन कर लेगा, लेकिन जो एनएडी होता है एक बार के लिए एनएडी, तो पीजीएल से जब हाइड्रोजन रिमूव होंगे, सबस्ट्रेट का जब ऑक्सीडेशन होगा तो एनएडी गेन कर लेगा, तो एनएडी से एनएडीएच, तो वहां पीजीएल का ऑक्सीडेशन और एनएडीएच का क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा। यस मेरे प्यारे बच्चों, और आप समझ सकते हो कि वो आपका सिक्स स्टेप है, वो वहां पर ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्लियर है? तो ध्यान दीजिएगा कि यहां आप समझ सकते हो कि भाई बाई पीजी एनएडी, नहीं नहीं, यहां आपका हो जाएगा पीजीएल और एनएडी प्लस। तो जो 180 क्वेश्चन है उसका आपका आंसर क्या हो गया, फोर हो गया। क्लियर? नेक्स्ट आप देखिएगा, तो देखिए बेटा कि जो आपको जो एमसीक्यू थे जिनको आपको करना जरूरी भी था, क्लियर, अभी देखो वही कर रहे हैं। किसके अतिरिक्त सभी अंगणितीय वृद्धि में सम्मिलित, अर्थमेटिक ग्रोथ क्या होती है, जब प्लांट ऑर्गन की जो लेंथ है इनिशियल मान लो एल जीरो है और फिर एक कांस्टेंट रेट से बढ़े, और कांस्टेंट रेट से कैसे, जब एक मेरिस्टेमेटिक सेल से टू आपकी सेल बने, टू डॉटर, उनमें से एक सिंगल ही डिवीजन में आगे पार्ट करे, एक आपकी परमानेंट हो जाए, डिफ्रेंशिएट हो जाए। तो आप जानते हो कांस्टेंट ग्रोथ रेट सही है, it is found root and shoot apices ये भी सही है, एक्सप्रेस एल टी बराबर एल जीरो आर टी ये भी सही है, it characteristic graph is sigmoid, तो ये रॉन्ग आपको हो जाएगा क्योंकि वो लीनियर है। तो फोर आंसर आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर भी आप जो अरिथमेटिक ग्रोथ है, जियोमेट्रिक ग्रोथ है, उसको बहुत अच्छे से कंसेप्ट को आप क्लियर कर लें। क्लियर है? अब आप ध्यान दीजिएगा, सेकंड अपन बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं, विभज्योतकी कोशिकाएं किसके द्वारा लाक्षणिक नहीं होती है। The meristematic cell are not characterised by, भाई मेरिस्टेमेटिक सेल है तो डेंस प्रोटोप्लाज्म रिच ये करेक्ट है, primary cell wall only cellulosic, कभी कभी पेक्टोसेलुलोजिक, और आप जानते हैं कि abundant plasmodesmata, ERGB less develop, आप जानते हैं प्लास्टिड ये नहीं होते हैं, क्लियर, वैक्यूल नहीं होता है। तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पोजेस स्मॉल इनकॉस्पिशियस न्यूक्लियस, ये गलत है, वहां लार्ज सेंट्रिक न्यूक्लियस होता है, लार्ज कॉन्शियस जो सेंट्रल आपका न्यूक्लियस होता है, है ना। तो यहाँ आपका थर्ड जो है वो रॉन्ग है, इससे रिलेटेड 182 के अंदर आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 183, तो लीफ ए एंड बी आपको कई बार एक क्वेश्चन से गो थ्रू कराया गया है, क्योंकि एब्सोल्यूट ग्रोथ रेट और रिलेटिव ग्रोथ रेट का क्वेश्चन आपका आ जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि जो एब्सोल्यूट ग्रोथ रेट है एजीआर, वो है कि total growth per unit, total growth है, उससे किसी से रिलेशन नहीं है। तो यूनिट टाइम में एक डे, यहां पर भी एक डे है, तो ये फाइव से टेन हुई, तो total growth per day five centimetre square, ये फिफ्टी से फिफ्टी फाइव, तो पर डे फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर, तो दोनों का एजीआर तो सेम है, लेकिन रिलेटिव जो आपकी होती है वो इनिशियल से आपको उसको कवर करना होता है। तो देखिएगा कि यहाँ आपकी फाइव ग्रोथ हुई, तो इनिशियल क्या था फाइव, तो आप जानते हैं कि हंड्रेड से, तो यहाँ तो हंड्रेड परसेंट हो गया अभी। लेकिन यहाँ आप देखिएगा कि कितने की ग्रोथ हुई फाइव की, लेकिन इनिशियल फिफ्टी पे था वो, तो फिर आप हंड्रेड करोगे तो आप जानते हैं कि यहाँ पर टेन परसेंट ही हुआ। क्लियर? तो यहाँ आप देखिएगा कि जो क्वेश्चन है ये देखिएगा आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, जो आपका 183 क्वेश्चन है। क्लियर? नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 184, A B C D E. आप अच्छे जानते हैं कि डायगोट में जब एम्ब्रियोजेनेसिस होता है तो फर्स्ट सेल जाइगोट, ऊस्पोर, फिर जाइगोट में ट्रांसफर डिवीजन, तो एपिकल और एम्ब्रियोनल और जो एपिकल हो तो है ही, बाकी आप जानते हैं कि सस्पेंसर सेल होती है, बेसल सेल होती है, फिर बेसल तो सस्पेंसर और जो आपका एपिकल एम्ब्रियोनल सेल वो एम्ब्रियोजेनेसिस में जाती है, तो उसमें फर्स्ट वर्टिकल फिर वर्टिकल, तो टू सेल फोर सेल, फिर आप ऑक्टेंट है ना, फिर ग्लोबुलर स्टेज आती है, फिर आप जानते हार्ट शेप आती है, फिर आपका टॉर्पिडो। तो यहाँ देखिएगा कि ये जाइगोट है, इसमें फर्स्ट ट्रांसफर हुआ तो ये बेसल सेल है, ये एपिकल सेल है। फिर देखिएगा कि ये सस्पेंसर फॉर्म, तो ये आपका सस्पेंसर तो बेसल से और एपिकल से आपका ये एम्ब्रियो, जिसमें प्रो एम्ब्रियो से ग्लोबुलर और आप समझ सकते हैं कि हार्ट शेप होता है, फिर ये आपकी ये ग्लोबुलर, फिर आपकी बात हो गई। तो यहाँ सबसे पहले क्या होगा बी, फिर क्या होगा डी, फिर क्या होगा ए, फिर क्या होगा ई, फिर क्या होगा सी। तो देखिएगा कि यहाँ सबसे पहले मैंने क्या बताया, यहाँ सबसे पहले मैंने बी बताया, तो यहाँ बी से ए की ऑप्शन स्टार्ट होता है। बी के बाद मैंने क्या बताया, डी बताया, तो बी के बाद डी का एक ही ऑप्शन है। तो आप समझ सकते हैं सीधा आपका हरा है कि जो 184 का जो आंसर है वो 4 है। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा 185, तो निम्न में से कौन सा एक पर परागण का सही स्पष्टीकरण नहीं है। भाई क्रॉस मतलब जनरली अपन जीनेटोगेमी की बात करें तो टू फ्लोर और सेम प्लांट की बात होगी, बट वहां एजेंट की रिक्वायरमेंट होगी। तो देखो the pollen grain are transferred from one flower to another flower, different plant, ये तो हो सकता है। The pollen grain are transferred from one flower to another flower of another plant व सेम स्पीसीज, ये भी सही है। The pollen grain of the male flower are transfer to the stigma of the female flower, कोई दिक्कत नहीं। The pollen grain of the one flower are transfer to the stigma of the same flower, एक ही फ्लोर में अगर एक ही फ्लोर की एंथर से पोलन ग्रेन उसी की स्टिग्मा पर ट्रांसफर होता है, that is autogamy, और ऑटोगेमी तो आपका सेल्फ है। तो यहाँ आपका आंसर क्या हो जाएगा फोर। तो 185 के अंदर आपसे पूछा है कि भाई which not correct है ना, तो फोर हो गया। अब देखिएगा कि आपका जो सेक्शन ए है वो कंप्लीट। अब आप ध्यान दें, ऐसे पेपर में आपका आएगा कि this section content 15 MCQ question, वहां पे 35 थे, 35 के 35 आपको जरूरी थे। अब यहाँ पर आपके 15 क्वेश्चन है, उनमें से आप जानते हो 10 करने हैं, कोई भी 5 छोड़ सकते हो। और वही जानते हो कि सारे क्वेश्चन में अगर आप करते हैं तो आप करेक्ट करते हैं तो 4 मार्क्स आते हैं, वरना नेगेटिव हो जाता है, माइनस मार्किंग होती होती है। क्लियर? तो नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन 186, दी गई प्रतिकृति द्विशाख ए बी सी डी को पहचानिए, यानी जो आपको रेप्लिकेशन फॉर्क, यानी जब डीएनए रेप्लिकेशन होता है रेप्लिकेशन फॉर्क आपका फॉर्म होता है। क्लियर। अब आप अच्छे से जानते हैं कि ये ओकाजाकी सेगमेंट है, ये फाइव और थ्री हो जाएगा, इसका मतलब ये क्या है, थ्री और फाइव है, ठीक है ना। और ये फाइव और थ्री है तो ये आपका क्या है कि थ्री और फाइव है। बात को समझे। तो आप देखिएगा कि जो 186 क्वेश्चन आपका है उसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, थर्ड। तो देखिए थर्ड में मैंने आपको बताया कि फाइव थ्री, तो ये फाइव और थ्री की बात हो गई। ये आपसे पूछा है कि अच्छा आप ए ए बी, तो देखिएगा कि ए बी ये फाइव हो गया, ये थ्री हो गया ना, ठीक है। फिर आप देखिएगा कि सी और डी आपसे पूछा है, सी और डी, ठीक है। तो सी पर क्या होगा, सी पर आपका हो गया। फिर आपसे पूछा है कि डी पर क्या होगा, ठीक है ना। तो देखो डी पर तो आपका ही हो गया, ठीक है ना। और आप समझ सकते हैं कि सॉरी यहां पर आपका ये फाइव थ्री हो जाएगा, क्लियर। तो ये रेप्लिकेशन फोर का बहुत अच्छे से आपको क्लियर करना है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 187, यदि आर डीएनए तकनीकी यानी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है, पीबीआर तीन सौ जो प्लाज्मिड है, tetracycline resistant gene become inserted inactivated through the desired DNA then recombinant cells. भाई आप जानते हो उसमें दो आपको होता है, आर रेजिस्टेंस और मतलब ए, मतलब आप जानते हो कि जो भी टी टी आर टेट्रासाइक्लिन और एम्पिसिलिन। अब आपने यहाँ क्या कर दिया कि टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस तो कर दिया, तो वो तो आप जानते हैं कि उसके प्रति वो सेंसिटिव नहीं होंगे, लेकिन आप जानते हो कि दूसरे के प्रति जो रेजिस्टेंस नेचर शो करेंगे, क्लियर। तो जो क्वेश्चन आपका 187 है, तो आप देखते हैं कि उसमें सेकंड आंसर आपका हो जाएगा कि cultured in ampicillin containing medium but not in tetracycline containing medium. क्यों? क्योंकि आप समझ सकते हो कि टेट्रासाइक्लिन आपने रेजिस्टेंस जीन को इंसर्ट करवा दिया, मॉडिफाई कर दिया, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 188, तो देखिएगा कि find out the correct option. Mammals of colder climate generally have shorter ear limb and to minimise heat loss. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एलन्स रूल है कि जो जनरली बॉडी का साइज देखे, मैन बॉडी का साइज देखे तो जो कोल्ड रीजन में होती है बॉडी साइज लार्ज होता है, बर्गमान का रूल, और जो गर्म डेजर्ट में उनका बॉडी साइज स्मॉल होगा। लेकिन जो ठंडे प्रदेशों में होते हैं, कोल्ड एरिया में होते हैं, उनकी जो बॉडी के एक्सट्रीमाइटीज हैं, उपांग हैं, जैसे ईयर पिन्ना, टेल पूंछ, या जो लेग है, टांगे हैं, वो छोटी होगी हमेशा, क्योंकि सरफेस एरिया बढ़ जाएगा इसलिए हीट लॉस हो जाएगा और वहां पर ठंडे प्रदेश में बढ़ा ही नहीं पाएंगे, ठीक है। और जो गर्म में होते हैं जैसे सांप, नेवले, तो उनका आप जानते हैं कि जो पूंछ रही है लंबी होती है ना, टेल रही, तो एलन रूल यही कहता है, तो ये करेक्ट है। सभी जीवों में तनावपूर्ण परिस्थितियों में तत्कालिक अनुक्रिया के लिए व्यवहारिक अनुकूलन, all organism have behavioural adaptation that allow them to respond quickly stressful, ये गलत हो गया क्योंकि इसके लिए फिजियोलॉजिकल होता है जो आप एल्टीट्यूड सिकनेस है।
ठीक है। फिर आप जानते हो कि कुछ जीव व्यवहारिक अनुकूलन धारण करते हो जो इन्हें कम दबावपूर्ण स्थिति में अस्थायी प्रवास हेतु अनुमति करता है। Some organism possess behavioural adaptation which allow them migrating temporary to less stressful condition. तो आप देखते हैं बेटा कि जो आपका 188 क्वेश्चन है, 188 के अंदर आपसे पूछा है करेक्ट ऑप्शन, तो 1 फिर थर्ड बिल्कुल करेक्ट है, और 4 invertebrate and fishes live a great deep depth in ocean have biochemical adaptation, तो ये भी सही है। तो ये तीन करेक्ट हैं। सेकंड आपका क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। अब आप नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 189, कौन सा एक सूर्य की सौर ऊर्जा को सरल अकार्बनिक पदार्थों से खाद्य पदार्थ बनाने में प्रयुक्त कर सकता है? कि जो सोलर रेडिएशंस को, तो आप जानते हैं जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जनरली सनलाइट को एंट्रैप करते हैं क्योंकि उनमें पिगमेंट्री तो नहीं है, क्लोरोफिल तो नहीं है, लेकिन bacterio chlorophyll, bacterio viridin, purpurin, but आप जानते हैं वहां वाटर का फोटोलाइसिस नहीं, O2 liberated नहीं होती, बट वो फोटोट्रोप्स तो हैं। हाँ, कीमो सिंथेटिक बैक्टीरिया को छोड़कर सारे वो आपके फोटोट्रोप्स हैं, चाहे वो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया हो चाहे। तो देखो यहाँ पर ग्रीन सल्फर फोटोट्रोप है, बैंगनी सल्फर, यानी ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया और पर्पल सल्फर फोटोसिंथेटिक है। प्लांट तो है ही है फोटोसिंथेटिक, कोई डाउट ही नहीं है। बाकी तो जो एल्गी प्लांट तो होते हैं वो तो ऑक्सी फोटोसिंथेटिक हैं बीजीए के बाद में, लेकिन यहाँ दे दिया कीमोसिंथेटिक, रसायन संश्लेषित जो बैक्टीरिया वो नहीं है। तो यहाँ पर आपसे पूछा कि कितने हैं जो पहले सनलाइट को एंट्रैप करते हैं फिर सिंपल इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक को सिंथेसाइज करते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट सेकंड एंड फोर, तो first second and four only किसमें है, सेकंड में है। तो जो आपका 189 क्वेश्चन है उसका देखिएगा कि नहीं नहीं वन सेकंड एंड फोर ओनली, वहां थर्ड है, सॉरी सॉरी, तो वन सेकंड एंड फोर आपका आंसर क्या हो गया, फोर हो गया। आंसर क्या हो गया बेटा, फोर। क्लियर। नेक्स्ट देखिएगा डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 190, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस लेवल के क्वेश्चंस आपके आते रहते हैं एग्जाम के अंदर। तो ध्यान दीजिएगा कि if a pond garden there are 400 lotus plant last year, last year वहां 400 लोटस प्लांट थे, कमल के पौधे। Through reproduction 100 new plant are added, taking current population कितनी होगी, 500 हो गई। Then what will be the birth rate. तो आप जानते हैं कि बर्थ रेट कैसे निकालते हैं कि भाई इवन 100 नहीं आए, कितने पे आए, 400 पे, तो यूनिट पे आप जानते हो कि 100 बाई 400 हो जाएगा। क्लियर है। और बेटा सेपरेट आपको बर्थ रेट और डेथ रेट आपको निकालनी है। जो 190 क्वेश्चन आपका है वहां पर आंसर आपका सीधा फर्स्ट हो जाएगा 0.25 ऑफस्प्रिंग पर प्लांट पर ईयर। टाइम का भी आप ध्यान रखें, यहां तो देखो मंथ वीक हो गया, वैसे ही रॉन्ग हो जाएगा, और 0.4 हो नहीं सकता है। यस, क्वेश्चन को बहुत तरीके से करें, बहुत शांत तरीके से करें। अब आ जाते हैं जो क्वेश्चन आपका 2021 में भी था, find out the mismatch. Carrageen, तो कैरागिन रेड एल्गी में करेक्ट है भाई, सल्फर अब मैंने बताया था सल्फोनिक एसिड है, carrageen agar agar. Algin brown algae correct है। अगार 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 तो जिलिडियम ग्रेसिलिया जो रेड एल्गी है, क्लोरेला तो ग्रीन एल्गी, तो ये 100% रॉन्ग है। सिंगल सेल प्रोटीन स्पाइरुलिना ये भी करेक्ट है, एससीपी स्पाइरुलिना बीजी है बट सबसे ज्यादा प्रोटीन देता है। तो आपका देखिए यहाँ मिसमैच आपसे पूछा तो आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड। तो जो 191 है उसका आंसर क्या हो गया, थर्ड। अब नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं 192 पे। तो 192 देखिएगा, अब मैं यहाँ पर आपको सारा कंसेप्ट बता देता हूँ। इकोलॉजिकल पिरामिड का कभी भी क्वेश्चन आए, ध्यान दीजिए बेटा, pyramid is a graphical representation. जब आप ऑर्गेनिज्म को अकॉर्डिंग फूड चेन, उनके नंबर, बायोमास या एनर्जी अकॉर्डिंग आप उनको अरेंज करते हैं तो आपको पिरामिड, और पिरामिड में जो बेस होता है वो ऑलवेज ऑलवेज, चाहे वो अपराइट हो चाहे वो इन्वर्टेड हो, बेस यानी यहाँ प्रोड्यूसर को रखेंगे, फिर कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी, फिर टॉप कार्निवोर्स को अपन ऊपर रखेंगे, ठीक है। और पिरामिड में अपन फूड चेन को लेते हैं, जो उसकी लिमिटेशन भी है, जनरली नेचर के अंदर फूड वेब एग्जिस्टेंस में लेकिन फूड चेन को लेते हैं। अब पिरामिड तीन टाइप के होते हैं, pyramid of number, pyramid of biomass, pyramid of energy. Students ध्यान दीजिएगा, चाहे ग्रास लैंड दे, चाहे फॉरेस्ट दे, चाहे आप कहते हो कि, हम्म, ओशियंस दे, कुछ भी दे और ट्री डोमिनेंट दे, लेकिन अगर पिरामिड ऑफ एनर्जी की बात करें तो ऑलवेज अपराइट। और सोलर रेडिएशन से 1% लेना है, सोलर रेडिएशन से 1%, और जो ट्रॉफिक लेवल आपके हैं तो वहां आपको 10% रूल को फॉलो करना है, यहाँ 10% रूल को फॉलो करना है और सोलर रेडिएशन 1%। तो मान लो आपको 10 लाख वाला एग्जांपल दे रखा, फिर लाख, फिर आप जानते हो ऐसे ऐसे आपको 10% रूल आपको फॉलो करना है। अब पिरामिड ऑफ नंबर, तो पिरामिड ऑफ नंबर ग्रासलैंड का अपराइट आएगा, ओशियंस का, ओशियंस का अपराइट आएगा pyramid of number. But pyramid of number एक फॉरेस्ट की बात करें तो वहां अपराइट भी हो सकता है, लेकिन उस फॉरेस्ट में, डेंस फॉरेस्ट में अपराइट, लेकिन उस फॉरेस्ट में अगर अपन ट्री को डोमिनेट कर दें, अब ट्री डोमिनेंट का मीन होता है कि अपन वृक्ष को प्रभावी कर दें। मैं कई बार स्टूडेंट क्लासेज में भी जाता हूं और मैं आपको एक कंसेप्ट बताता हूं, ये केवीपीआई का क्वेश्चन है, ओलंपियाड में भी आया, ये NEET में तो नॉर्मल क्वेश्चन 2016 में जरूर आपका ऐसा कैसा क्वेश्चन आया। तो आपको ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम कर दे, और ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम करके आपको बायोमास नहीं, बायोमास दे तो अपराइट हो जाएगा। ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम और नंबर, अब ट्री डोमिनेंट का मीन होता है एक ट्री के ऊपर की फूड चेन देगा। अब एक ट्री के ऊपर की ये फूड चेन दे दे कि एक सिंगल ट्री, ठीक है, फिर उस पर बर्ड और पैरासाइट, तो इन्वर्टेड। बट ट्री डोमिनेंट करके उस पर ये फूड चेन दे दे कि भाई ट्री के ऊपर सिंगल ट्री है, फिर उसके ऊपर इंसेक्ट्स हैं, इंसेक्ट को फीड करने वाले स्मॉल बर्ड और फिर लार्ज बर्ड, तो स्पिंडल हो जाएगा। और फिर पिरामिड ऑफ बायोमास, तो ग्रासलैंड का लोगे ट्री डोमिनेंट का अपराइट आएगा, लेकिन पिरामिड ऑफ बायोमास ओशियंस का इन्वर्टेड, क्योंकि फाइटोप्लैंक्टन की स्टैंडिंग क्रॉप से ज्यादा किसकी होती है, जू प्लैंक्टन की बायोमास। लेकिन अपने से ज्यादा बायोमास को वो कैसे न्यूट्रिएंट की, अ, सफिशिएंट प्रोवाइड करते हैं, बायोटिक पोटेंशियल से। क्लियर है। अब वहां पर अगर स्मॉल लेक पॉन्ड है तो वो स्पिंडल हो जाएगा, लेकिन वहां बायोमास कुछ तो आपका होगा ही। अब यहां देखिएगा कि एनर्जी तो पॉसिबल नहीं कोई भी सीजन हो, पिरामिड ऑफ बायोमास लेक तो लेक में बायोमास पॉसिबल हो सकता है। Pyramid of number in a grassland possible नहीं, pyramid of biomass in fallow ये भी पॉसिबल नहीं। अब मान लो pyramid of biomass in tree dominant दे दे तो भी गलत है, पिरामिड ऑफ नंबर देता ट्री डोमिनेंट तो आप सोचते pyramid of number in tree dominant, लेकिन अब यहां पर तो आपका क्या हो जाएगा, pyramid of biomass in lake, कि बायोमास का लेक में या नंबर का ट्री डोमिनेंट में देता तो ये आपका ऐसा स्पिंडल शेप आपका आ सकता है। और अब आप सारे क्वेश्चन कर लीजिएगा पिरामिड का, पूरा पैराग्राफ पढ़ लीजिए, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट होगा गारंटीड, आपको उसको सोल्व करना चाहिए, अच्छे से पढ़ना चाहिए। तो यहाँ जो आपका क्वेश्चन नंबर 192 है उसके अंदर जो आपका आंसर वो सेकंड आपका होगा, क्लियर। और अगर ऐसे दो आ जाएं और एक को थोड़ा सा ऐसे बड़ा बनाएगा लेक वाले को, और जैसे ये यहाँ पर एक नंबर लिख दे, फिर आपको पूछे तो ट्री डोमिनेंट का नंबर का पिरामिड हो जाएगा, क्लियर है ना। तो मेरे राजा बेटा रानी बेटा इसको बहुत अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा, अपने कॉन्फिडेंस को इंक्रीज कीजिएगा, खुश रहिएगा। सुबह थोड़े से उठकर हल्का सा मेडिटेशन, अनुलोम विलोम आपको कर लेना है। पहले इस पर आपको नाक पे रखना है, सांस खींचनी है, थोड़ी देर शांत रोकना है, फिर धीरे धीरे छोड़ना है। पाँच सात मिनट करोगे तो बहुत सारा आपको लगे बहुत सारा टाइम कर लिया। मैं कहता हूं कि आप ऐसे एनसीईआरटी की थ्योरी को अगर से आप डिफरेंस करके पढ़ोगे ना कि ये साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन आ गया तो साइक्लिक की थ्योरी के साथ नॉन साइक्लिक को कनेक्ट करके डिफरेंस करना, आरईआर के फंक्शन के साथ एसईआर के फंक्शन को डिफरेंशिएट करना, पोलिनेशन के अंदर सब चीजों को डिफरेंशिएट करना, सक्सेशन पढ़ना, इकोलॉजिकल पिरामिड पढ़ना, है ना। और आप ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छे से आप जो क्रॉप से दे रखी हैं, मतलब बढ़िया तरीके से आपको एनसीईआरटी से गो थ्रू होना है, क्लियर है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन अपन आगे बढ़ते हैं। तो question 193, the space between the plasma membrane and tonoplast और प्लाज्मोलाइसिस। देखिएगा ये क्वेश्चन कोई विशेष नहीं है, जनरली ये क्वेश्चन उतने काम करने की, जनरली मैं आपसे बताऊं कि क्वेश्चन आपसे कैसे पूछेगा। क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा बेटा कि जैसे एक सेल है, अगर सेल को आपने हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रख दिया तो सेल वाल तो परमेबल है। अब हाइपरटोनिक में रख दिया, ये टर्जिड सेल है, तो पहले तो टर्जिड सेल से नॉर्मल सेल होगी, टर्जिड सेल से क्या होगी, नॉर्मल सेल, तो वाटर थोड़ा सा बाहर आएगा। आप जानते हो जब अंदर एंटर करता है पहले वैक्यूल में और फिर साइटोप्लाज्म, अब साइटोप्लाज्म में थोड़ा सा वाटर बाहर आएगा। तो जनरली एक बार तो टर्जिड सेल से फ्लैसिड सेल होगी, तो फ्लैसिड सेल के लिए तो टीपी क्या हो गया, जीरो। तो ये तो आपका मैं कहता हूं कि जैसे कि जनरली लिमिटिंग प्लाज्मोलाइसिस, अभी प्लाज्मा स्टार्ट में लिमिटिंग है ना। अब अगर थोड़ा सा भी वाटर बाहर आता है तो सेल वॉल तो अपनी प्लेस पे रहेगा, सेल वॉल तो हट ही नहीं सकता है, लेकिन हल्का सा मेम्ब्रेन कॉर्नर से सेपरेट होगा। तो ये आप जानते हो इंसिपिएंट प्लाज्मोलाइसिस है। अब वो क्वेश्चन आपसे यही पूछेगा कि सेल वॉल और मेम्ब्रेन के बीच यहाँ क्या चला जाएगा, तो यहाँ स्पेस मिलता ही, ये हाइपरटोनिक है तो हाइपरटोनिक ये परमेबल है, ये शो करता है इसकी परमेबिलिटी, यहाँ हाइपरटोनिक हो जाएगा। ले, लेकिन कई लोग ऐसे पूछ लेते हैं कि वैक्यूल जो टोनोप्लास्ट है, तो टोनोप्लास्ट और जो मेम्ब्रेन और टोनोप्लास्ट के बीच यहाँ क्या है, तो भाई यहाँ से भी देखो इसके कंपैरिजन में तो हाइपोटोनिक ही है, बट धीरे धीरे जब वाटर बाहर आता है तो आप जानते हैं कि वहां पर भी हाइपरटोनिक हो जाता है। तो यहां अपन कहेंगे कि भाई सराउंडेड बाय हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, लेकिन आपसे ये पूछा गया था space between the plasma membrane and the tonoplast of plasma cell surrounded by hypotonic solution, एक अल्पप्रासरी विलयन से घिरी हुई जीवद्रव्य कुंचित कोशिका की टोनोप्लास्ट तथा प्लाज्मा झिल्ली के मध्य। अब यहां आपको क्या दे दिया कि उसका उल्टा कर दिया कि फिर एक प्लाज्मोलाइसिस हो चुका प्लाज्मोलाइसिस, फिर आपको उसने हाइपोटोनिक में रख दिया तो वाटर एंटर करेगा फटाफट, लेकिन वाटर एंटर करेगा तो बाहर के सॉल्यूशन के कंपैरिजन में तो वहां पर क्या है हाइपरटोनिक कंडीशन है, तभी तो वाटर एंटर कर रहा है कि ओपी की वैल्यू ज्यादा ही है। तो जनरली यहाँ पर क्या होता है कि अपन जो ऐसा क्वेश्चन आपका है 193, तो यहाँ देखिएगा कि जनरली वहाँ एक बार के लिए तो हाइपरटोनिक, लेकिन बाद में आइसोटोनिक कंडीशन पे जाएंगे तो मोर देन वन ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, more than one option. But मैं कहता हूं ना ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा नहीं जाएगा, आपसे क्वेश्चन प्लाज्मोलाइसिस के दौरान तो पूछा जाएगा सेल वॉल और मेम्ब्रेन के बीच जो स्पेस बनते हैं तो वहां हाइपरटोनिक बताना है, ठीक है। अब यहां पहुंचता है कि एक बार प्लाज्मोलाइज हो चुकी है, फिर वापस उसको हाइपोटोनिक में तो वाटर एंटर करेगा ना कि रिवर्सिबल है, तो फिर आप जानते हैं कि वो कंपेरेटिव अंदर हाइपरटोनिक ही है, बट वाटर जैसे ही जाएगा तो आइसोटोनिक कंडीशन भी आएगी। तो यहां मोर देन वन ऑप्शन कर देते हैं, क्लियर, ज्यादा इस क्वेश्चन पे आपको दिमाग नहीं लगाना है। नेक्स्ट आप देखिएगा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जो इकोलॉजी की जो बायोडाइवर्सिटी है वहां से एक क्वेश्चन है। देखिएगा, given below are the some util utilitarian services of the biodiversity for the benefits in box, how many them are broadly utilitarian. आप जानते हो कि वो ऐसे दिया जाता है कि अपन बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व क्यों करें, why should we conserve biodiversity, हम क्यों करना चाहिए कि देखो एक तो नैरो जो आपको डायरेक्ट इकोनॉमिक बेनिफिट मिलते हैं, लकड़ी है, परफ्यूम्स है, रेजिन, डाइज, मेडिसिन्स, ये तो आपके डायरेक्ट इकोनॉमिक बेनिफिट है, ये तो नैरो यूटिलिटेरियन संकीर्ण लाभ है। लेकिन ब्रॉडली ऐसे बेनिफिट्स जिनको इकोसिस्टम सर्विसेज जो आप जानते हो कि जिनका अपन वैल्यू डिफाइन नहीं कर सके, जैसे गैसेस कॉम्पोजिशन है, किसी फॉरेस्ट से गुजरते समय आपको खुशी का एहसास है, तो ब्रॉडली यूटिलिटेरियन वो होती है जो इकोसिस्टम सर्विसेज होती है उनका बहुत ही इसेंशियल होती है, वो आपको वहाँ एनसीईआरटी थ्योरी से वहाँ और समरी में और दे रखा है, तो दोनों को मिलाना है। अब यहाँ देखिएगा कि ये तो नैरो है, ये ब्रॉड है, पोलिनेशन कि फ्री में कर रहे हैं ना, पोलिनेशन एक बहुत अच्छा प्रोसेस है, तो टिम्बर तो आपका नैरो है क्योंकि डायरेक्ट इकोनॉमिक, बट ये आपका ब्रॉड है। रेसरपिन और क्यूनिन ये मेडिसिन ये नैरो है, ये ब्रॉड है। परफ्यूम ये नैरो है। गैसेस कॉम्पोजिशन ये आपका ब्रॉड है। और watching spring flower in full bloom, बसंत में जब आप पुष्प खिलते हैं आप खुशी का एहसास होता है, वनों से गुजरते हैं आप खुशी का एहसास होता है। मनोरंजन, क्रिएशन, आध्यात्मिक लाभ, ये सारे आपके ब्रॉडली में आते हैं। तो यहां पर आपको तीन हो जाएगी, पोलिनेशन, पोलिनेटर, गैसेस कॉम्पोजिशन और watching spring flower in full bloom. तो आप जानते हैं कि जो क्वेश्चन आपका आंसर हो जाएगा 194 का, वो थ्री हो जाएगा। क्लियर, थ्री में थ्री आपको दे रखे। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 195, the relative contribution of various green house gases total global warming. तो आप जानते हो सबसे मेन आपकी होती है CO2 और CH4। CO2 60% contribution होता है, CH4 का 20%, CFC का 14% और 6% आपका N2। तो आप क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर लेंगे। 195 का आपका आंसर सेकंड हो जाएगा कि देखो CO2 60%, CH4 20, CFC N2। अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप बहुत अच्छे से कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 196, ये देखिएगा कि द्विबीजपत्री पादपों में पर्ण का सिरा विनाश, जनरली डाइकोट के अंदर रेटिकुलेट वेनेशन होता है, एक एक्सेप्शन है कैलोफाइलम, और मोनोकोट में पैरेलल होता है, एक एक्सेप्शन स्माइलेक्स। क्लियर, तो आप जानते हैं कि जनरली तो यहाँ रेटिकुलेट और पैरेलल आपको हो जाएगा, तो आंसर फर्स्ट हो जाएगा 196 के अंदर आपका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। 197, तो 197 के अंदर आप समझ सकते हैं कि ये जो आपका पोल्यूशन टॉपिक है, वहां पर एयर पोल्यूशन में जो पार्टिकुलेटेड मैटर होता है उसको रिमूव करने के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर है। तो आप जानते हैं कि वहां जो एग्जॉस्ट में 99% पार्टिकुलेटेड मैटर उसको रिमूव कर देता है। अब यहाँ आपसे पूछा कि डर्टी एयर है, ये इलेक्ट्रॉन डिस्चार्ज कोरोना है, ये तो इलेक्ट्रॉन डिस्चार्ज करता है, इलेक्ट्रोड वायर है उनमें, नेगेटिव इलेक्ट्रोड वायर है, वहां पर कई सारे वोल्ट को डिस्चार्ज किया जाता है। आपसे पूछा है कि जो एक्स है वो क्या है, तो 197 जो क्वेश्चन है उसमें जो एक्स है वो कोरोना डिस्चार्ज है, है ना। ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड वायर है और मैं 1000 वोल्ट अगर पास करेंगे तो इलेक्ट्रॉन डिस्चार्ज कोरोना बनेगा, ताकि डस्ट पार्टिकल उस इलेक्ट्रॉन से जैसे ही संपर्क में आएगा तो उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और ये जिंक की जो प्लेट्स हैं उनको कलेक्ट कर लेंगे। क्लियर है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 198, आवर्त बीजी भ्रूणोद्भव के दौरान युग्मनज में होता है, during angiospermic embryogenesis zygote undergo. भाई जब आप जानते हैं कि जाइगोट में किस में जाएगा, भाई आप जानते हो कि जाइगोट के अंदर लगातार सेल डिवीजन होंगे, कुछ बाद में डिफरेंशिएशन स्टार्ट हो जाएगा, तभी आपका एम्ब्रियो बनेगा जिसमें आपके प्लूम्यूल, रेडिकल और कॉटिलेडोन्स होते हैं। तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि माइटोसिस और सेल डिफरेंशिएशन आपका हो जाएगा। 198 का सेकंड आंसर। 199, तो देखिए स्टूडेंट्स जो 199 क्वेश्चन है कि मियोसिस फर्स्ट के जो बाइवेलेंट होते हैं, मैंने बताया था each bivalent have two chromosome, क्योंकि सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स सिनेप्सिस हुई, पेयरिंग हुई, तो each bivalent at two chromosome, two centromere और फोर क्रोमेटिड। तो आप समझ सकते हैं कि फोर क्रोमेटिड और टू सेंट्रोमियर, क्योंकि देखो टू क्रोमेटिड नहीं होगा, टू क्रोमेटिड नहीं होगा, फोर क्रोमेटिड फोर सेंट्रोमियर नहीं, सेंट्रोमियर दो ही होंगे। जब तक सेंट्रोमियर एक है तब तक क्रोमोसोम, अब देखो रेप्लिकेटेड डीएनए हो गया तो ये डायड हो गया, अब दो डायड से आपका बाइवेलेंट बनता है, तो ईच बाइवेलेंट है two chromosome, two centromere, Four chromatid, four DNA molecule. Yes, अब आप ध्यान दीजिएगा, लास्ट क्वेश्चन आ चुका है स्टूडेंट्स 200, अतिरिक्त डीएनए पैकेजिंग के लिए जो एक्स्ट्रा डीएनए रेप्लिकेशन होता है, एस फेज में डीएनए रेप्लिकेशन होता है, तो हिस्टोन भी सिंथेसिस होते हैं ताकि एक्स्ट्रा डीएनए की पैकेजिंग के लिए, क्योंकि ईच और every chromosome have replicated DNA molecule और DNA content double in a chromosome. Clear? तो वो आपका किसमें होता है, एस फेज में होता है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये सारे क्वेश्चंस अपन गो थ्रू हुए। 50 क्वेश्चन जो BOTANY के थे, 50 क्वेश्चन आपके जूलॉजी से हैं, और मैं कहता हूं कि 50 क्वेश्चन BOTANY, 50 क्वेश्चन जूलॉजी, जिसमें आप जानते हो कि 90 क्वेश्चन आपको करने ही करने हैं। सेक्शन ए के 35, 35, 70 पूरे करने हैं। सेक्शन बी में से आप जानते हो कि जो 15, 15 क्वेश्चन में 10, 10, तो आपके 90 क्वेश्चन हो जाएंगे। ऐसे आपको जो फिजिक्स केमिस्ट्री का पैटर्न बताया गया। स्टूडेंट्स इतना सिंपल हो जाइए, इतना कूल हो जाइए, 1% नेगेटिव विचार नहीं होना चाहिए। और आप CLC के साथ हैं, CLC प्लेटफॉर्म पे, तो नेगेटिव विचार का तो प्रश्न ही नहीं उठता है। फिर आप, आप जानते हैं कि एकदम कूल होकर अपना दिन को टाइमली, बायोलॉजिकल क्लॉक बहुत ज़रूरी है, टाइम साढ़े बारह एक बजे सोना है, सुबह छः बजे से उठना है, थोड़ा सा ओम प्राणायाम पे ध्यान करना है, फिर सब्जेक्ट को लेकर बैठना, तो क्वेश्चंस को करने उसके साथ थ्योरी को ध्यान देकर बाई फॉरगेट करके उसको पढ़ना है। सिंपल एनसीईआरटी की थ्योरी को समझते हुए गो थ्रू होना है। और 17 जुलाई आपका इंतजार कर रही है। आप अपने CLC का मान नीचे नहीं होने देंगे और अपने पेरेंट्स के सपनों को भी और आपके सपनों के अंतिम उड़ान मेरे राजा बेटा रानी बेटे, और आप जीत के आएंगे। 360 आउट ऑफ 360 बायोलॉजी में एक लंबी लाइन लग जाएगी, पेपर कैसा भी आए, आप सारा आपके पास तैयार है। कितने क्वेश्चंस हमने दे रखे हैं, आपको लाइनों को थोड़ा सा कूल माइंड से गो थ्रू होना है, तो ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों। बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन आपको, बहुत बहुत आपके लिए मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा, माता रानी से प्रार्थना करूंगा कि आपका कॉन्फिडेंस एग्जाम में बहुत हाई रहे। Thank you very much. जय जय CLC. खुश रहो, अच्छे रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो, व्यस्त रहो, 17 को अच्छा करो। Thank you very much.